जय हिंद स्टूडेंट्स, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का defence Wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एंड आई होप कि आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और आपका जो लक्ष्य है इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन करने का, आप एक दिन उस लक्ष्य को जरूर प्राप्त कर लेंगे। बस आपको अपना डेडिकेशन कभी नहीं छोड़ना है, एक नेवर गिव अप एटीट्यूड आपके अंदर होना चाहिए। अगर ये दो चीजें आपके अंदर है तो डेफिनेटली आप इंडियन आर्म फोर्सेस को ज्वाइन कर लेंगे कभी ना कभी। चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। Economics का लेक्चर फोर ही होने वाला है और एक बहुत ही ज्यादा important topic Indian banking system को हम पढ़ने वाले हैं। बैंकिंग सिस्टम जिसे कहा जाता है कि किसी भी कंट्री की इकोनॉमी की बैकबोन होता है उसका बैंकिंग सिस्टम। तो आज हमारे बैंकिंग सिस्टम को हम जानेंगे, कितने तरह के बैंक्स होते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या है, नाबार्ड क्या है, शेड्यूल बैंक्स क्या होते हैं, नॉन शेड्यूल बैंक्स क्या होते हैं, इसके अलावा foreign banks, public sector bank, private bank, small finance bank, payments banks, मतलब जितने भी तरह के बैंक्स होते हैं उन सभी के बारे में हम जानेंगे, RBI के फंक्शंस के बारे में जानेंगे। और ये जो लेक्चर है, याद रखिएगा, आप ये समझ के चलिए कि हर एग्जामिनेशन के अंदर बैंकिंग सेक्टर से कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। फिर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो CDS हो, एनडीए हो, यूपीएससी अगर किसी भी एग्जामिनेशन को कंडक्ट करता है तो बैंकिंग एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है। इस बैंकिंग के बाद अगला टॉपिक जो हम पढ़ने वाले वो है monetary policies in India. Monetary policies का मतलब होता है कि किस तरीके से मार्केट में मनी को कंट्रोल किया जाता है। मनी को कंट्रोल कौन करता है? हमारा RBI करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। वो डिफरेंट डिफरेंट मॉनेटरी टूल्स के थ्रू मनी को कंट्रोल करता है ताकि मार्केट में बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन ना, इन्फ्लेशन मतलब महंगाई। तो नेक्स्ट टॉपिक में हम उसको कवर करने वाले हैं, बट उससे पहले यह जानना जरूरी है कि RBI क्या है, भारत के अंदर बैंकिंग सिस्टम क्या होता है, बैंक कौन कौन से काम करता है। अब यहां से क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, देखिए यूपीएससी का नेचर रहा है, Economics की मैं पर्टिकुलरली बात करूंगा। Economics में कभी भी एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं पूछता यूपीएससी के, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया, वो इनडायरेक्टली पूछता है। करंट सिचुएशन के अंदर कोई ऐसी चीज चल रही होगी जो कि Economics से रिलेटेड होगी और सडनली वो बेसिक से उसको अटैच करके क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा। सो दैट्स वाई बेसिक्स आपके सही होना बहुत जरूरी है। मैं हर बार इस बात पे बहुत ज्यादा जोर देता हूं कि अगर आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है तो आप किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक नहीं कर पाएंगे, आप मगअप करके नहीं कर सकते, बेसिक्स आपको क्लियर करने पड़ेंगे। और स्पेसिफिकली Economics ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें मगअप नहीं किया जा सकता, आपको बेसिक्स क्लियर करने ही पड़ेंगे। तो आज भारत का जो हमारा बैंकिंग सिस्टम है, आप पैसा जमा करवाते हैं बैंक में, आप लोन लेते हैं, वो सारी चीजें बैंकिंग सिस्टम को आज हम यहां पर समझेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि बैंकिंग सिस्टम इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है हमारे देश में। तो आज क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, अगर नॉर्मली मैं बात करूं तो इंडियन बैंकिंग सिस्टम के बारे में हम पढ़ेंगे। <clears throat> इंडियन बैंकिंग सिस्टम हम पूरा यहां पर देखने वाले कि हमारे बैंकिंग सिस्टम क्या-क्या है, और उसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम पढ़ेंगे monetary policies in India. Monetary policy के अंदर हम रेपो रेट के बारे में पढ़ेंगे, सीआरआर के बारे में पढ़ेंगे, कैश रिजर्व रेशियो के बारे में पढ़ेंगे, मतलब डिटेल में सारी चीजों के बारे में जानेंगे। पर आज के लेक्चर में हम इंडियन बैंक्स, जब भी ये वर्ड हमारे माइंड में आता है तो हमको दो से तीन चीजें दिखती है। एक ऐसी जगह जहां पर आप अपना पैसा जमा कर सकते हैं, जहां से पैसा निकाल सकते हैं, और एटीएम कार्ड। मेजरली ये तीन चीजें हमको दिखती है।
पर हमको समझना पड़ेगा कि बैंकिंग सिस्टम इन तीन चार चीजों से काफी बड़ा है। किसी भी कंट्री की इकोनॉमिकल बैकबोन कहा जाता है उस कंट्री का बैंकिंग सिस्टम। मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूं, कोविड नाइनटीन के बाद जब पूरी दुनिया के अंदर फाइनेंशियल इश्यूज आना शुरू हो गए थे, भारत के अंदर भी काफी फाइनेंशियल इश्यूज आ रहे थे। उस टाइम पर बैंक्स के ऊपर लगातार दबाव बढ़ता जा रहा था। आपने एक टर्म सुना होगा NPA, non performing assets. Basically अगर मैं सीधे सीधे तौर पे बात करूं तो ऐसे लोन्स जिनका रिपेमेंट नहीं आ रहा था। तो जैसे जैसे एनपीए बैंक के ऊपर बढ़ता जा रहा था, बैंक्स की रीढ़ की हड्डी धीरे धीरे टूटती जा रही थी, बैंक्स के ऊपर भार बढ़ता जा रहा था। और ये कहा जा रहा था कि अगर ये एनपीए इसी तरीके से बढ़ता रहा तो भारत के अंदर इकोनॉमिकल क्राइसिस आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि जितने भी बैंक्स हैं वो बैंक सारे के सारे डूब जाएंगे। तो ये समझना हमको पड़ेगा कि बैंकिंग सिस्टम का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि हम पैसा जमा कर रहे हैं, वहां से पैसा हम निकाल लेते हैं, थोड़ा बहुत एटीएम, क्रेडिट कार्ड, ये सारी चीजें बैंकिंग नहीं है, ये फंक्शंस है बैंकिंग के। पर आपको समझना पड़ेगा जो बैंकिंग का मेन फंक्शन होता है, किसी भी बैंक का मेन फंक्शन होता है, कहीं ना कहीं बैंक मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को कंट्रोल कर रहा है। एक बात समझ के चलिएगा, जितनी भी कंट्रीज की इकोनॉमी है वो सीधे सीधे इस बात पे डिपेंड करती है कि उस कंट्री के मार्केट में मनी का फ्लो स्टेबल है कि नहीं है। मार्केट के अंदर अगर मनी का फ्लो बहुत कम हुआ तो भी गड़बड़ है, और मनी का फ्लो ज्यादा हो गया मतलब मार्केट में पैसा ज्यादा हो गया तो भी बहुत गड़बड़ है। RBI क्या करता है, अपने मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स के थ्रू मार्केट के अंदर इस मनी के फ्लो को कंट्रोल करता है। वो आगे हम आज जाके पढ़ेंगे। पर आप समझिएगा कि ये जो बैंक्स है ये मेजर इंटरमीडिएट के तौर पर काम करते हैं मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को कंट्रोल करने में। तो बैंकिंग का जो काम है ना वो इससे कहीं आगे होता है, ये समझना पड़ेगा। और जब आप धीरे-धीरे समझेंगे तो आपको सारी चीजें क्लियर भी होती जाएगी। अब बैंक्स, आज के टाइम पे हम बैंक की बात करें तो आज के टाइम पे बैंक्स कई तरह के काम करते हैं, डिपॉजिट मनी करते हैं, लोन देते हैं, चेक देते हैं, तो समझ में आ रहा है। इसके अलावा लोकल लॉकर फैसिलिटीज भी आपको दे रहे हैं, क्रेडिट कार्ड भी प्रोवाइड करते हैं। आपने देखा होगा कि गोल्ड के ऊपर भी लोन दिया जा रहा है। तो आजकल बैंक्स के जो फंक्शन है ना वो धीरे-धीरे चेंज होते जाते हैं। धीरे-धीरे अब एक डेफिनेशन नॉर्मल सी देख रहे थे कि बैंकिंग का मतलब होता क्या है। Banking is defined as accepting of deposits of money. Deposit of money, हम अपना पैसा वहां जमा कर सकते हैं from the public for the purpose of lending on investment. यह बहुत बड़ी बात है कि बैंक्स के पास जो पैसा जमा होता है आपका और मेरा, उस पैसे का बैंक करता क्या है? जैसे आपको पता होगा ना कि बैंक्स डिपॉजिट के ऊपर भी इंटरेस्ट देते हैं। मतलब अगर आज मैंने बैंक्स में, बैंक के अंदर दस हजार रुपए जमा करे हैं और मैं उसको चार साल या पांच साल बाद निकालता हूं तो मुझे कुछ इंटरेस्ट मिलेगा उस पर। इंटरेस्ट मतलब मुझे फायदा हो रहा है, एक्स्ट्रा मिल रहा है। हो सकता है कि मैंने दस हजार जमा करे थे और मुझे ग्यारह हजार मिल रहे हैं, टेन परसेंट का फायदा मेरे को हो गया है। अब बैंक के पास ये पैसा आता कहां से? सबसे बड़ी बात है ना कि बैंक जो है क्या उनके पास पैसा कहां से आ गया, वो एक्स्ट्रा पैसा क्यों दे रहे हैं मुझे? आपको ये समझना पड़ेगा कि जो बैंक्स हमसे और आपसे पैसा लेते हैं वो मार्केट में इन्वेस्ट कर देते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा, चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कोई व्यक्ति था, पर्सन ए है। पर्सन ए ने क्या करा कि दस हजार रुपए, टेन के ही हम मानते हैं, दस हजार रुपए इन्होंने अपने बैंक के अंदर जमा करे।
जब बैंक के पास ये दस हजार रुपए आते हैं तो क्या ये पैसे बैंक के अंदर ही पड़े रहते हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता। बैंक इसे मार्केट में इन्वेस्ट कर देता है। मार्केट में इन्वेस्ट करता है ये लोन के तौर पर। आपने देखा होगा ना, बैंक्स कार लोन देते हैं, होम लोन्स देते हैं। तो बैंक का बेसिकली काम यही होता है कि हमारा जो पैसा हम जो बैंक के अंदर जमा करते हैं, बैंक उसको मार्केट में इन्वेस्ट कर देता है, अलग-अलग जगह इन्वेस्ट करता है, लोन के तौर पर भी इन्वेस्ट करता है, सिक्योरिटीज के तौर पर भी इन्वेस्ट करता है, इन्वेस्टमेंट कई बार गोल्ड में भी कर दिया जाता है, प्रॉपर्टी के अंदर भी इन्वेस्ट करता है, वो बहुत आगे की बात है। पर इन जनरल जो बैंक्स लोन बांट रहे हैं, आपने देखा होगा कि इतने सारे बैंक के होम लोन के लिए आपको कॉल आते होंगे, आपको बाइक लोन के लिए कार, कार लोन के लिए कॉल आते हैं, पर्सनल लोन के लिए कॉल आते हैं। ये पैसा बैंक के पास कहां से आ रहा है? ये बैंक का खुद का पैसा नहीं है, ये हमारा पैसा है जो हम बैंक में जमा करते हैं। इस पैसे को बढ़ाने के लिए जो आपको डिपॉजिट पे इंटरेस्ट मिल रहा है ना, जो एक्स्ट्रा पैसा मिल रहा है बैंक आपको दे रहा है, वो कहां से दे रहा है? वो इन लोन्स के थ्रू तो आपको दे पा रहा है। तो बैंक्स इस तरीके से प्रॉफिट कमाते हैं, ये बात समझिएगा आप। ये भी एक फंक्शन होता है बैंक का। इसके अलावा मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को बरकरार रखने के लिए, मार्केट में पैसों की कमी ना हो, लोगों को लोन दे दिया जाए, इसके लिए भी जो है बैंक्स फंक्शन करते रहते हैं, बैंक्स काम करते हैं। इसको आगे हम डिटेल में समझेंगे। ये एक चार्ट है इंडियन बैंकिंग सिस्टम का। अगर आप इस चार्ट को ध्यान से देखें तो आपको पूरा इंडियन बैंकिंग सिस्टम समझ में आ जाएगा और आज यही सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, किसी भी कंट्री के बैंकिंग सिस्टम में एक सबसे बड़ा बैंक होता है जिसे उस कंट्री का सेंट्रल बैंक कहा जाता है। इस बैंक का काम बेसिकली ये होता है कि जितने भी अदर बैंक्स हैं, जितना भी इंडिया का या किसी भी कंट्री का बैंकिंग सिस्टम है, उस पूरे बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करना। हमारे केस में, हमारे देश में जो सेंट्रल बैंक है वो कौन है? हमारा RBI. RBI means Reserve Bank of India. आपने सुना होगा ना कि RBI को कहा जाता है बैंकर्स ऑफ द बैंक, कि जितने भी बैंक है उनका बैंक है। ये बात बिल्कुल सही है, बिकॉज RBI जितने भी बैंक है भारत के अंदर उन सारे बैंक्स को रेगुलेट करता है। जो बैंक्स जिस तरीके से अपना फंक्शन कर रहे हैं, जिस तरीके से वो काम कर रहे हैं, वो किसकी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं? वो RBI की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। RBI क्या है, इसको आगे डिटेल में हम समझेंगे। अब RBI के अंतर्गत दो तरह के बैंक्स होते हैं। पहला होता है शेड्यूल्ड बैंक्स, दूसरे होते हैं आपके अनशेड्यूल्ड बैंक्स। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं बैंकिंग को छोड़ के, तो आपको शेड्यूल्ड बैंक्स के बारे में ही पढ़ना है, बिकॉज एग्जामिनेशन के अंदर जो क्वेश्चंस आएंगे वो शेड्यूल्ड बैंक्स को लेकर ही आएंगे। अब शेड्यूल्ड बैंक्स भी दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं कमर्शियल बैंक्स, दूसरे होते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स। कमर्शियल नाम से क्लियर हो रहा है, कमर्शियल बैंक्स का मतलब ऐसे बैंक जिनका मेन पर्पस होता है प्रॉफिट कमाना। प्रॉफिट कैसे कमाते हैं? हम पैसा इन बैंक्स में डिपॉजिट करेंगे, ये बैंक्स मार्केट में लोन के तौर पर उस पैसे को दे देंगे और प्रॉफिट कमा लेंगे। तो कमर्शियल बैंक्स का जो सीधा सीधा मोटिव होता है वो क्या होता है? वो होता है प्रॉफिट कमाना। दूसरे होते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स, इनके बारे में भी हम जानेंगे। कोऑपरेटिव बैंक्स बेसिकली इनका जो मेन मोटिव है वो प्रॉफिट कमाना नहीं होता, ये नो प्रॉफिट नो लॉस के अंदर चलते हैं, ये काइंड ऑफ पब्लिक वेलफेयर का काम करते हैं। अभी आगे हम पढ़ेंगे इनके बारे में भी। अब शेड्यूल बैंक्स के अंदर कई तरह के बैंक्स होते हैं, जैसे आपके public sector banks. Public sector banks की बात करें मतलब सरकारी बैंक्स हो गए, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स मतलब प्राइवेट बैंक हो गए, जैसे आपका एचडीएफसी हो गया है, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, ये सारे प्राइवेट बैंक्स हैं। इसके अलावा फॉरेन बैंक्स होते हैं। फॉरेन सेक्टर बैंक्स में ऐसे बैंक जिनकी ओरिजिनल ब्रांच या कह सकते हैं कि जिनका जो हेड ऑफिस है वो किसी दूसरी कंट्री के अंदर है, जैसे एचएसबीसी बैंक, ये भारत का बैंक नहीं है, ये दूसरी कंट्री का बैंक है, बट स्टिल इसकी ब्रांचेस भारत के अंदर भी है। तो ऐसे बैंक जो फॉरेन से भारत के अंदर आए हैं और ऑपरेट कर रहे हैं, पर मन से ऑपरेट करते हैं क्या? नहीं, इनको भी RBI की गाइडलाइन से माननी पड़ती है, तो इनके बारे में भी हम जानेंगे। इसके अलावा होते हैं हमारे रीजनल रूरल बैंक, जिन्हें ग्रामीण बैंक के नाम से जाना जाता है, जैसे नर्मदा झाबुआ ग्रामीण बैंक, बहुत सारे आपके अपने अपने राज्यों में अलग अलग आरआरबीज होंगे, तो इनके बारे में हम जानेंगे। इसके अलावा पब्लिक सेक्टर बैंक्स के अंदर भी एसबीआई एंड एसोसिएट बैंक्स होते हैं, अदर नेशनलाइज्ड बैंक होते हैं, अदर पब्लिक सेक्टर बैंक्स होते हैं। इसके अलावा भी कई और तरह के बैंक्स होते हैं, जैसे इस चार्ट को देखिए आप, इस चार्ट में आपको कई दूसरे तरह के बैंक्स दिखेंगे, जैसे सेंट्रल बैंक हमने देख लिया, ये हमारा होता है RBI. इसके बाद कमर्शियल बैंक्स में हमने देखा कि public sector banks, private banks, foreign banks, RRBs हमने देख लिए। कोऑपरेटिव बैंक्स के अंदर भी दो टाइप्स होते हैं, कोऑपरेटिव बैंक जो कि नॉन शेड्यूल बैंक्स है, इनमें दो तरह के बैंक्स होते हैं, urban cooperative banks, rural banks. इसके अलावा डेवलपमेंट बैंक्स होते हैं, स्पेशलाइज्ड बैंक्स होते हैं, पेमेंट बैंक्स होते हैं, स्मॉल फाइनेंशियल बैंक्स होते हैं। सब के बारे में हम पढ़ेंगे, डिटेल में सारी चीजें जानेंगे, ताकि किसी भी तरीके का क्वेश्चन अगर एग्जामिनेशन के अंदर आता है तो आपको ये नहीं होना चाहिए कि अरे मैंने तो ये चीज पढ़ी नहीं थी, आपको समझ में आना चाहिए। सिर्फ आप समझते जाइए चीजों को, मगअप मत करिए, बिकॉज Economics ऐसा सब्जेक्ट है ही नहीं जिसमें आप रट सके। अगर आप रटने गए Economics में तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात कि ये जो बैंक्स हमने देखे हैं, इतने सारे बैंकिंग हमने देखी है, हम बात यहां पर कर रहे हैं कमर्शियल बैंक्स की, हम कोऑपरेटिव बैंक्स की बात कर रहे हैं, तो इनके मेजर, इनके फंक्शंस क्या होते हैं, ये काम क्या करते हैं? तो मेजरली किसी भी तरह के बैंक के दो फंक्शंस होते हैं। एक होता है इसका प्राइमरी फंक्शन, प्राइमरी फंक्शन मतलब ये मेजर फंक्शन है, सारे बैंक्स का प्राइमरी फंक्शन होता है, मेजर फंक्शन होता है कि किसी भी बैंक को जो, किसी भी बैंक का जो मुख्य उद्देश्य है वो उसका यही प्राइमरी फंक्शंस होते हैं। दूसरे होते हैं सेकेंडरी फंक्शंस की प्राइमरी फंक्शन के अलावा भी आजकल बैंक्स नए नए तरह के फंक्शंस कर रहे हैं, नए नए तरह के काम कर रहे हैं, वो उनके सेकेंडरी फंक्शन के अंदर आता है। हम दोनों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं प्राइमरी फंक्शन की, तो किसी भी बैंक का जो प्राइमरी फंक्शन है वो क्या होता है, आपको देखना है ही नहीं, आपको सिर्फ सोचना है क्या फंक्शन होता है। किसी भी बैंक का जो प्राइमरी फंक्शन होता है वो होता है कि एक्सेप्टिंग डिपॉजिट, कि अगर आप बैंक के कस्टमर है तो आप उस बैंक में जाके पैसा जमा कर सकते हैं। जी हाँ, ये उसका प्राइमरी फंक्शन है। दूसरा जो प्राइमरी फंक्शन होता है वो होता है इशूइंग लोन्स, लोन को इशू करना। कई तरह के लोन्स दिए जाते हैं, आपने देखा होगा, होम लोन दिए जाते हैं, होम लोन के अलावा व्हीकल लोन मिलता है, तो ये लोन्स को इशू करना ये भी प्राइमरी फंक्शन के अंदर आता है। इसके अलावा फंड ट्रांसफर करना, this is also the primary function, कि आपने चेक लगा कर दिया है किसी बैंक में और किसी दूसरे बैंक का आपने चेक लगाया तो उस फंड को ट्रांसफर करना यह भी प्राइमरी फंक्शन होता है बैंक का, याद रखिएगा, सेकेंडरी में नहीं आता है। बिकॉज कई बार एग्जामिनेशन के अंदर ये पूछा गया है कि जो फंड ट्रांसफर करना है बैंक का कौन सा फंक्शन है, ये प्राइमरी है या सेकेंडरी है, तो ये प्राइमरी फंक्शन है, सेकेंडरी फंक्शन नहीं है। इसके अलावा क्रेडिट क्रिएशन, लोन्स के तौर पर जब लोन दिया जाता है, अलग-अलग जगह पर लोन देता है बैंक, कहीं व्हीकल लोन दे रहा है, कहीं पर आप देखते हैं कि पर्सनलाइज लोन दिया जा रहा है, कहीं पर होम लोन दिया जा रहा है, तो क्रेडिट क्रिएशन ये करता है बैंक। और इसके अलावा डिस्काउंटिंग ऑफ बिल्स, तो ये जो है ये बैंक के, किसी भी बैंक के प्राइमरी फंक्शंस होते हैं। प्राइमरी मतलब मेजर फंक्शंस जिसके लिए बैंक को बनाया गया है, याद रखिएगा ऐसे फंक्शंस जिसके लिए बैंक को बनाया गया था। और इसके अलावा आजकल जैसे जैसे टाइम चेंज होता जा रहा है, बैंक दूसरे फंक्शंस को भी पूरा कर रहे हैं, बैंक्स के दूसरे फंक्शंस भी बन गए। जैसे एग्जांपल के तौर पे हम बात करें एटीएम सर्विसेज प्रोवाइड करना। जब बैंक्स शुरू हुए थे, बैंक कब से शुरू हुए हैं, अभी से शुरू नहीं हुए बैंक, बैंक का जो इतिहास है वो काफी साल पुराना है। अगर आप कौटिल्य का अर्थशास्त्र पढ़कर देखेंगे जो 400 बीसी तकरीबन आया था, उसमें भी आपको बैंकिंग जैसे चीजें मिल जाएगी जो फंक्शंस किए जा रहे थे, लोन देने की बात कर रहे हैं, डिपॉजिट करने की बात है। अभी आप देखते हैं कि उससे पहले की भी अगर मैं बात करूं तो बार्टर सिस्टम चलता था, पता है ना कि आप मुझे दाल दे दो, मैं आपको दाल के बदले चावल दे दूंगा, तो ये चीजें चलती थी। पर धीरे धीरे टाइम के साथ चीजों का एवोल्यूशन होता गया है, तो ये चीजें आपको समझना पड़ेगी कि ये चीजें धीरे धीरे चलती जा रही हैं। अब बात कर लेते हैं, एटीएम सर्विसेज प्रोवाइड करना ये बैंक का प्राइमरी फंक्शन नहीं है, याद रखिएगा ये सेकेंडरी फंक्शन के अंदर आता है। बिकॉज अब तो लगभग सारे बैंक्स एटीएम प्रोवाइड करते हैं, बट कुछ समय पहले सारे बैंक्स एटीएम प्रोवाइड नहीं करते थे। आपको सुनकर हैरानी हो रही होगी, बट ये बात सच है कि कुछ समय पहले तक सारे बैंक्स एटीएम प्रोवाइड नहीं करते थे। इसके अलावा होम बैंकिंग की हम बात कर रहे हैं, आप देखते हैं आजकल कि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, घर बैठे बैठे आपका अकाउंट ओपन हो जाता है, आप अपने अकाउंट से पैसे ट्रांसफर कर लेते हैं। ये सर्विसेज क्या है? ये होम बैंकिंग की सर्विसेज है कि बैंक का एम्प्लॉय आपके घर पर आ जाता है आपके चेक पर साइन करवाने के लिए, तो ये सर्विसेज भी सेकेंडरी फंक्शन के अंदर आती है। इसके अलावा किसानों के लिए जो क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी दी जा रही है बैंक्स के द्वारा, जिसे ग्रीन कार्ड के नाम से जाना जाता है, काफी फेमस है। हालांकि सारे बैंक्स नहीं इशू करते ग्रीन कार्ड, कुछ चुनिंदा बैंक्स है जो किसानों को क्रेडिट फैसिलिटी देते हैं, जिनके बारे में आगे हम बात करेंगे। स्पेसिफिकली आरआरबीज की मैं बात करूंगा, रूरल बैंक्स की हम बात करेंगे, क्योंकि इन बैंक्स ने ही किसानों को क्रेडिट की फैसिलिटी देने के लिए इन बैंक्स को एस्टेब्लिश किया गया था। इसके अलावा म्यूचुअल फंड्स में आप अपने बैंक के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं। जी हाँ, आपने सुना होगा ना, अगर आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है तो आपका जो बैंक है वो आपका एज ए इन्वेस्टमेंट बैंकर के तौर पर भी काम करता है, वो आपके पैसे को सही जगह इन्वेस्ट करेगा, ये बैंक आपसे वादा करता है। तो ये भी जो है, जो फंक्शन है, ये बैंक का सेकेंडरी फंक्शन है। इसके अलावा ईसीएस, इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम की हम बात करें, गोल्ड और प्लेटिनियम कार्ड दिए जाते हैं, जो प्रीमियम कस्टमर्स होते हैं उन्हें गोल्ड क्रेडिट कार्ड दिया जाता है, प्लेटिनियम क्रेडिट कार्ड दिया जाता है, आपने सुना होगा, ये भी सेकेंडरी फंक्शन के अंदर आता है।
गोल्ड डिपॉजिट स्कीम्स की गोल्ड के बदले, सोने के बदले आपको पैसा मिल रहा है, ये भी बैंकिंग का सेकेंडरी फंक्शन है। इसके अलावा लॉकर फैसिलिटीज दी जा रही है कि आप बैंक के अंदर लॉकर लेते हैं, उसके अंदर आप अपनी जो बहुमूल्य वस्तुएं हैं गोल्ड रख सकते हैं या जो भी आपको रखना है वो रख सकते हैं, साल भर का पैसा आपसे लिया जाता है। ई बैंकिंग की हम बात करें जो आजकल काफी ज्यादा फेमस है, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग की मैं बात कर रहा हूं, इंटरनेट बैंकिंग की भी मैं बात कर रहा हूं जो काफी ज्यादा फेमस है। तो ये जो फंक्शन है ये बैंक्स के सेकेंडरी फंक्शन है, प्राइमरी फंक्शन नहीं है बैंक के। प्राइमरी फंक्शन क्या है? लोन देना, मनी डिपॉजिट करना, ठीक है, चेक्स को क्लियर करना, ये प्राइमरी फंक्शंस होते हैं। पर ये जो सारे फंक्शन है ये बैंक के सेकेंडरी फंक्शन के अंदर आते हैं। अब थोड़ी सी हिस्ट्री हम बैंकिंग की जान ले भारत में। जैसा कि मैंने आपको कहा है कि वैसे तो काफी पुराना बैंकिंग का सिस्टम चलता आ रहा है। कौटिल्य के, कौटिल्य ने जो अर्थशास्त्र किताब लिखी थी उस किताब के अंदर भी 400 बीसी समथिंग कुछ वो बुक की अगर बात करें तो उस समय पर भी बैंकिंग जैसी चीज थी। प्राइवेट लेंडर्स होते थे, वो लोन के तौर पर पैसा देते थे, इंटरेस्ट लेते थे। बट समस्या यही थी कि जो प्राइवेट लेंडर्स हैं जब वो लोन देते हैं तो जो इंटरेस्ट वो आपसे लेते हैं वो बहुत ज्यादा होता है। आज के टाइम पर भी ये समस्या है। मैं अगर शहरों की बात करूं तो यहां तो इतनी समस्या है नहीं, बट गांव के अंदर जो बैंक्स होते हैं वो लोन नहीं देते नॉर्मली किसानों को। अब उसके लिए किसान क्या करता है, किसान जाता है प्राइवेट लेंडर के पास। प्राइवेट लेंडर पैसा तो दे देते हैं, लोन तो दे देते हैं, बट जो इंटरेस्ट वो लोन के ऊपर लेते हैं वो बहुत ज्यादा होता है। इतना ज्यादा होता है कि कई बार जो प्रिंसिपल अमाउंट होता है उससे ज्यादा इंटरेस्ट किसान को पे करना होता है। तो दैट्स वाई वो चीज सही नहीं है और बैंकिंग सिस्टम को इसीलिए इंट्रोड्यूस किया गया था। आगे इसके बारे में पढ़ेंगे, थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में हम बात कर लें। सबसे पहले बैंक ऑफ बॉम्बे, नाम याद रखिएगा, Bank of Bombay was the first joint stock bank of India. It was established in the 1720 in Bombay. 1720 के अंदर जो पहला बैंक भारत के अंदर स्टैब्लिश किया गया था, पहले बैंक की बात कर रहा हूं मैं, कमर्शियल बैंक की हम बात कर रहे हैं यहां पर, कि जो प्रॉपर बैंकिंग एक्टिविटीज कर रहा था वो कौन सा था? वो था बैंक ऑफ बॉम्बे, जो कि कब स्टैब्लिश किया गया है, ईयर याद रखिएगा 1720, किस जगह पर? बंबई के अंदर। उसके बाद बैंक ऑफ हिंदुस्तान को 1770 में स्टैब्लिश किया गया। हालांकि ये बैंक बंद हो गया था, कलकत्ता के अंदर इस बैंक को स्टैब्लिश किया गया था और ये 1832 के अंदर बंद भी हो गया था। बैंक ऑफ हिंदुस्तान कई बुक्स में दिया गया है कि it is the first bank, Bharat का पहला बैंक ये है। पर आपको समझना पड़ेगा कि भारत का जो पहला बैंक है यहां पर बैंक ऑफ बॉम्बे है, जो 1720 में मुंबई के अंदर स्टैब्लिश किया गया था। प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो बैंक है आपका बैंक ऑफ हिंदुस्तान, वो कहां स्टैब्लिश किया गया था? वो कैलकाटा के अंदर स्टैब्लिश किया गया था। बाद में 1832 के अंदर इस बैंक को बंद करना पड़ा। क्यों बंद करना पड़ा? बिकॉज जिन फंक्शंस के लिए इस बैंक को स्टैब्लिश किया गया था वो फंक्शन सही तरीके से हो नहीं पा रहे थे, इसलिए इसे किसी दूसरे बैंक के तौर पर कन्वर्ट कर दिया गया था। चलिए आगे नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें।
इसके बाद तीन प्रेसिडेंसी बैंक्स को स्टैब्लिश किया गया। देखिए देखिए प्रेसिडेंसी बैंक्स का मतलब ये होता है कि ऐसे बैंक जो कि कॉइन्स को इशू करने का, करेंसी इशू करने का काम करते हैं। मतलब ये समझ के चल सकते हैं कि हाँ ये सरकारी बैंक ही थे। तीन बैंक्स थे, कौन कौन से थे? पहला बैंक था आपका द बैंक ऑफ बंगाल, जो कि सेकेंड जून 1806 में कैलकाटा के अंदर स्टैब्लिश किया गया। उसके बाद दूसरा बैंक था आपका द बैंक ऑफ बॉम्बे, जो कि 1840 के अंदर ही बॉम्बे में स्टैब्लिश किया गया। और उसके बाद था आपका बैंक ऑफ मद्रास। याद रखिएगा बैंक ऑफ मद्रास को स्टैब्लिश किया गया था 1843 में मद्रास के अंदर। ये तीन बैंक्स थे जो अलग-अलग टाइम के ऊपर स्टैब्लिश किए गए। बैंक कौन से? ये प्रेसिडेंसी बैंक है, मतलब उस समय जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उस ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए बैंक काम करते थे, करेंसी को इशू करने का काम करते थे, आप ये कह सकते हैं। और गवर्नमेंट की तरफ से जो बैंकिंग फंक्शंस थे उन बैंकिंग फंक्शंस को ये बैंक्स कर रहे थे। पर इन तीनों बैंक्स को बाद में मर्ज कर दिया गया। 1921 वो ईयर था, देखिए लिखा है यहां पर 1921 वो ईयर था जिस ईयर के अंदर इन तीनों बैंक्स को क्या कर दिया गया, मर्ज कर दिया गया, एक साथ मिला दिया गया। और इन बैंक को मिलाने के बाद जो नाम दिया गया वो नाम था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। इस बैंक के बारे में आपने सुना होगा कि ये भारत का पहला बैंक था, कई बार ये भी कह दिया जाता है, बट ऐसा नहीं था। ये तीन प्रेसिडेंशियल बैंक्स को मिलाने के बाद, मर्ज करने के बाद जो बैंक बना उसका नाम था Imperial Bank of India. The bank worked as a central bank of India. ये किस तरीके से वर्क कर रहा था? As a central bank of India work कर रहा था। सेंट्रल बैंक मैंने आपको बता दिया, हमारे देश में अभी के टाइम पर सेंट्रल बैंक कौन है? RBI है, जो मार्केट के अंदर मनी को रेगुलेट करता है, मनी का फ्लो कितना है उसको चेक करता है, मॉनेटरी टूल्स के थ्रू मनी के फ्लो को कंट्रोल करता है। उस समय पर जो सेंट्रल बैंक था हमारा वो कौन सा था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और तीन बैंक्स को मर्ज करके बनाया गया था। ये पॉइंट याद रखिएगा, एग्जामिनेशन के अंदर पूछा जा सकता है। और यही बैंक आगे जाके याद रखिएगा RBI, जिसे हम जानते हैं कि आज जैसे RBI फंक्शन कर रहा है हमारा, Reserve Bank of India function कर रहा है, कि आज RBI हमारे देश का सेंट्रल बैंक है, उस समय पर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया हमारे देश का सेंट्रल बैंक था। तो यहां से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, क्वेश्चन में ईयर्स आपसे पूछे जा सकते हैं। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कब स्टैब्लिश किया गया? 1921, ये आपसे पूछा जा सकता है। प्रेसिडेंसी बैंक क्या होता है? मैंने बता दिया कि ऐसे बैंक जो कि एज अ सेंट्रल बैंक कहीं ना कहीं फंक्शन कर रहे हैं। मेजरली प्रेसिडेंसी बैंक उस बैंक को कहते हैं जो कि करेंसी को इशू करने का काम करता है। आ रही बात समझ में? आज करेंसी इशू कौन करता है? आज करेंसी हमारे देश में RBI इशू कर रहा है। कर रहा है कि नहीं कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। तो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी कि ब्रिटिशर्स के जमाने में भी करेंसी इशू करने का काम किया जाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो भारत के अंदर जो भारत का पहला बैंक था, याद रखिएगा फर्स्ट इंडियन ओन्ड बैंक, ऐसा बैंक जो भारतीय ओन कर रहे थे, वो बैंक कौन सा था? वो था इलाहाबाद बैंक। याद रखिएगा Allahabad Bank was the first bank which was established in Allahabad. कब एस्टैब्लिश किया गया था? 1865 के अंदर। याद रखिएगा, ईयर पूछ लेते हैं कई बार, एग्जैक्टली तो नहीं पूछते हैं ईयर, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ईयर ही पूछ लेंगे आपसे, बट याद होना चाहिए। 1865 के अंदर इलाहाबाद के अंदर इलाहाबाद बैंक स्टैब्लिश किया गया और ये भारतीय द्वारा, किसी भारतीय द्वारा ओन ये पहला बैंक था। उसके बाद पीएनबी आता है, पंजाब नेशनल बैंक आता है, जो कि 12 अप्रैल 1894 को फाउंड किया गया। लाहौर के अंदर इसे स्टैब्लिश किया गया था। लाहौर जो अब पाकिस्तान में, उस समय भारत का हिस्सा था, तो लाहौर के अंदर पंजाब नेशनल बैंक को स्टैब्लिश किया गया था। इसके बाद बैंक ऑफ इंडिया आता है, तीसरा बैंक याद रखिएगा, पहला कौन सा? इलाहाबाद बैंक, दूसरा पंजाब नेशनल बैंक है, और तीसरा कौन सा? बैंक ऑफ इंडिया बैंक, जो कि 1906 के अंदर आता है मुंबई के अंदर। ये जो बैंक्स हैं, इन बैंक्स को भारतीय ओन कर रहे हैं, समझ के चलिएगा, इंडियन ओन बैंक से ही, ऐसे बैंक जिनको भारतीय लोग, भारतीय बिजनेसमैन ओन करते हैं। इस बैंक के अंदर ये सरकारी बैंक नहीं है, समझ के चलिए, इस समय तक ये कोई सरकारी बैंक नहीं थे, भारतीय प्राइवेट बैंक ही थे, और ब्रिटिशर्स इनको ओन नहीं कर रहे हैं, इन्हें भारतीय ओन कर रहे हैं। दैट्स वाई रैंकिंग के हिसाब से पहला इलाहाबाद बैंक आएगा, दूसरा पीएनबी आ जाता है, और तीसरा आ जाता है आपका बैंक ऑफ इंडिया। तो रैंकिंग आपको थोड़ी सी याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जिसे हम जानते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नाम से। देखिए, हर कंट्री के अंदर उनका एक सेंट्रल बैंक होता है। उस सेंट्रल बैंक का काम क्या होता है? उस कंट्री में जितने भी बैंक्स हैं उनको रेगुलेट करना, उस कंट्री की इकोनॉमी में जितनी भी मनी का फ्लो हो रहा है उस मनी के फ्लो को रेगुलेट करना, उस मनी के फ्लो को अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग टूल्स के थ्रू रेगुलेट किया जाता है। हमारे देश में, हमारे देश का जो सेंट्रल बैंक है वो है हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक। याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है RBI, बिकॉज RBI को लेकर क्वेश्चंस डायरेक्टली भी पूछे जाते हैं, कई बार इनडायरेक्टली भी पूछ लेते हैं। अब सेंट्रल बैंक का काम क्या होता है पहले ये समझना जरूरी है। आप ये समझकर चलिए कि बैंकर्स ऑफ द बैंक है, जितने भी बैंक्स हमारे देश में ऑपरेट कर रहे हैं, चाहे फिर वो सरकारी बैंक हो, चाहे प्राइवेट बैंक हो, चाहे फॉरेन बैंक हो, चाहे कोऑपरेटिव बैंक हो, वो सारी की सारी RBI की गाइडलाइंस को मानते हुए ही फंक्शन करते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि जितने भी बैंक्स हैं हमारे देश में, वो सारे के सारे RBI की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही वर्क करते हैं। और मैंने आपको एक चीज बताई थी कि बैंकिंग सिस्टम को किसी भी कंट्री की इकोनॉमी की बैकबोन माना जाता है, बिकॉज बैंकिंग सिस्टम के थ्रू ही मार्केट में मनी का फ्लो होता है। कैसे? अब मार्केट में अगर मनी का फ्लो बढ़ाना है तो क्या करना है, बैंक ज्यादा लोन देना शुरू कर देंगे, लोन की जो इंटरेस्ट है उस इंटरेस्ट को कम कर देंगे। अब बैंक लोन का इंटरेस्ट कितना देंगे, कितना कम करेंगे, कितने मैक्सिमम कितना ले जा सकते हैं, मैक्सिमम कितना कम कर सकते हैं, ये डिसाइड कौन कर रहा है? ये डिसाइड करता है हमारा RBI, Reserve Bank of India. That's why कहा जा रहा है कि it's the bankers of the bank. और साथ ही साथ indian economy को रेगुलेट करता है, बिल्कुल करता है RBI इंडियन, indian economy को रेगुलेट। आपने देखा होगा कोविड नाइनटीन के टाइम पर 2019 के मैं बात कर रहा हूं, उस टाइम पर हमने देखा कि प्रोडक्शन बंद हो गया है, लोग अपनी लोन की ईएमआई नहीं चुका पा रहे थे। तब RBI ने अपनी गाइडलाइन जारी कर, जारी कर दी थी कि अभी लोन चुकाने की जरूरत नहीं है, बाद में आप लोन्स को चुका सकते हैं, इंटरेस्ट आपका जो है वो कम कर दिया जाएगा। देखा होगा आपने, मतलब आप समझिए कि मार्केट के अंदर इकोनॉमी को कंट्रोल करने का काम कौन कर रहा है, वो RBI ही करता है। इसलिए RBI बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे देश में RBI है, किसी और देश में कोई दूसरा बैंक होता है। हर देश का एक सेंट्रल बैंक होता है जो कि उसके पूरे बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल कर रहा है। And believe me, banking system जो है वो किसी भी कंट्री की इकोनॉमी की बैकबोन है। बैंकिंग सिस्टम अगर कोलैप्स हो गया तो कंट्री की इकोनॉमी भी गिर जाएगी, ये तय होता है। दैट्स वाई हमारे देश में RBI की जिम्मेदारी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। थोड़ी सी RBI की हिस्ट्री के बारे में जानते हैं और फिर देखते हैं कि कौन-कौन से फंक्शन करता है, क्या-क्या काम करता है RBI. देखिए RBI की अगर मैं बात करूं, ये भारत का सेंट्रल बैंक है, याद रखिएगा। भारत का सेंट्रल बैंक कौन है? RBI है। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसे बैंकर्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है कि जितने भी बैंक्स हैं ये उनका बैंकर है। क्यों? क्योंकि सारे बैंक इसी की गाइडलाइंस के ऊपर काम करते हैं। अपनी मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स का यूज करके, मॉनेटरी पॉलिसीज का यूज करके बैंक्स को कंट्रोल करता है, गाइडलाइन जारी करता है, मार्केट को कंट्रोल करता है। तो ये पॉइंट आपको समझना पड़ेगा। अब शुरुआती तौर पर अगर हम बात करें कि RBI स्टैब्लिश कब हुआ, तो RBI जो है वो काफी पहले स्टैब्लिश हो गया है, ये समझकर चलिएगा। आगे की अगर मैं यहां पर बात करूं कि RBI किसके अंडर आता है, तो RBI हमारी ministry of finance, government of India के ज्यूरिडिक्शन के अंदर आता है। ये पॉइंट याद रखिएगा। It is a regulatory body under the jurisdiction of the ministry of finance, government of India. एक रेगुलेटरी बॉडी है जो मार्केट को रेगुलेट करती है, मनी के फ्लो को रेगुलेट कर रही है, बैंक्स को रेगुलेट कर रही है, जो किसके ज्यूरिडिक्शन में आती है, गवर्नमेंट के कंट्रोल में आती है, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, बट किसके ज्यूरिडिक्शन के अंदर आती है, ये आती है ministry of finance, government of India के ज्यूरिडिक्शन के अंदर, और ये इंडिया के बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करती है। याद रखिएगा, आपने सुना होगा कई बार RBI और भारत सरकार के बीच में विवाद भी हो जाता है, फिर कई बार आपने कई स्टेटमेंट्स भी देते हैं, RBI के गवर्नर स्टेटमेंट दे रहे हैं, तो ये चीजें चलती रहती है। बट आपको ये समझना पड़ेगा कि RBI कभी भी किसी के प्रेशर में काम नहीं करेगा। उसको जो ठीक लगता है, RBI की जो कमिटीज है, जैसे मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी है जिसके बारे में आगे हम पढ़ेंगे, उनको जो ठीक लगता है उसी तरीके से वो मार्केट को कंट्रोल करते हैं। तो ये समझकर चलिएगा। थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं RBI की। तो RBI जो है, RBI को बनाने के लिए सबसे पहले कमीशन गठित किया गया था। उस कमीशन का क्या नाम था? उसे हिल्टन यंग आयोग के नाम से भी जाना जाता है, हिल्टन यंग कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। लिखा है यहां पर हिल्टन यंग कमीशन, और इसे royal commission on Indian currency and finance के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि इस कमीशन का जो पूरा नाम था वो तो यही था, royal commission for on Indian currency and finance. पर इसके जो चेयरमैन थे, इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? हिल्टन यंग थे। तो कई बार क्या होता है कि हमारे यहां पर ये होगा, कई बार आप आगे भी देखेंगे कि जो भी कमीशन था उसके जो चेयरमैन थे उस कमीशन के चेयरमैन के नाम पर ही कमीशन को जान लिया जाता है। तो अगर क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि RBI को किसके रिकमेंडेशन के ऊपर बनाया गया था और ऑप्शन में अगर आपको हिल्टन यंग कमीशन दिखता है तो ऑप्शन पे टिक करके आना है, ये सही है। कब की बात है? ये बात है यहां पर 1926 की। और ये क्यों बनाया गया था? ये इसलिए बनाया गया था कमीशन ताकि इंडिया के अंदर जो करेंसी और फाइनेंस को रेगुलेट करना है उसके लिए भारत में एक बैंक होना चाहिए। इसकी रिकमेंडेशन दी थी इस कमीशन ने। तो इस कमीशन को एक आधार मान के, इसकी रिपोर्ट को एक आधार मान के ही RBI की स्थापना की गई थी। इसके बाद फर्स्ट अप्रैल 1935 को RBI को स्टैब्लिश किया गया और एक एक्ट के थ्रू स्टैब्लिश किया गया था, RBI एक्ट 1934। एक्ट याद रखिएगा, एक्ट कई बार पूछा जाता है। RBI एक्ट 1934, एक्ट 34 का है, 34 का एक्ट है, उसके एक साल बाद मतलब 1935 में इसको स्टैब्लिश कर दिया गया था। शुरुआती तौर पर इसकी जो कैपिटल रखी गई थी, जो इसकी कह सकते हैं काइंड ऑफ वैल्यू थी, वो कितनी थी? 5 करोड़ रुपए थी। याद रखिएगा, शुरुआती तौर पर इसकी जो कैपिटल थी वो थी 5 करोड़ रुपए। और 1 अप्रैल 1935 से ये ऑपरेशनल हो गया था, मतलब इसने अपने फंक्शनिंग को स्टार्ट कर दिया था। अब प्रश्न कैसे पूछे जा सकते हैं, RBI का एस्टेब्लिशमेंट ईयर कौन सा है? 1935 को एस्टेब्लिश हो गया था, फंक्शन इसने शुरू कर दिए थे। RBI एक्ट का ईयर कौन सा है? एक्ट जो है वो साल भर एक पहले का है, 1934 है। याद रखिएगा, एक्ट को लेकर कई बार बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। इसके बाद शुरुआत में इसे एस्टेब्लिश किया गया था कलकत्ता के अंदर। कलकत्ता उस समय पर आप देख रहे हैं कि बहुत बड़ी एक कह सकते हैं कि एक फाइनेंशियल काइंड ऑफ कैपिटल आप उसको बोल सकते हैं। उस समय पर कलकत्ता में बहुत सारी चीजों को ओपन किया गया था। आज भी आप कलकत्ता जाते हैं तो आपको बहुत सारे ब्रिटिश एरा के बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स दिखते हैं, बड़े-बड़े ऑफिसेज दिखते हैं। उस समय पर भी RBI का जो हेडक्वार्टर है उसको कलकत्ता के अंदर ही रखा गया था। पर 1937 में इसे कलकत्ता से हटा के कहां कर दिया गया? मुंबई में कर दिया गया। नोट कर लीजिएगा, ये पूछा जाता है 1937 में परमानेंटली इसे मुंबई में मूव कर दिया। आज भी RBI का अगर हेडक्वार्टर कोई पूछे आपसे कि कहां पर है, किसी एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाए, तो RBI का हेडक्वार्टर आज भी मुंबई के अंदर ही है। याद रखिएगा, RBI का हेडक्वार्टर मुंबई में है। ये कोई ऐसा बैंक नहीं है जहां पर जाके आप पैसे जमा करवा सकते हैं, डिपॉजिट करते हैं, नहीं। ये बैंक्स को रेगुलेट कर रहा है, ये एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है, समझिएगा। ये लोन वोन नहीं देता है आपको और हमको, हाँ बैंक्स को दे देता है पर आपको और हमको लोन नहीं देता है। बैंक्स को लोन क्यों देता है वो पढ़ेंगे आगे हम मॉनेटरी पॉलिसीज के अंदर, पर ये समझिएगा it's the bankers of the bank. Next point की बात करें, इसे 1949, फर्स्ट जनवरी 1949 में नेशनलाइज कर दिया गया। मतलब पहले भारत सरकार के अंतर्गत इसको लाना जरूरी था, क्योंकि जिस समय RBI बना था उस समय देश आजाद था नहीं। देश आजाद हमारा होता है 1947 में। देश के आजाद होते ही ये चीज की जरूरत थी कि हाँ भारत का भी एक सेंट्रल बैंकिंग सिस्टम होना चाहिए, बिकॉज देश आजाद होने के बाद जो बहुत बड़ी दो समस्याएं हमारे देश में थी, पहली थी गरीबी, दूसरी थी बेरोजगारी। इन दोनों से निपटने के लिए हमारे देश की इकोनॉमी बहुत मजबूत होनी चाहिए, और इकोनॉमी को अगर मजबूत करना है तो एक बहुत तगड़ा सेंट्रल बैंकिंग सिस्टम का होना बहुत जरूरी था, एसेंशियल चीज थी वो। दैट्स वाई RBI को नेशनलाइज कर दिया गया।
RBI को नेशनलाइज कब किया गया है? ईयर याद रखिएगा 1949 एग्जैक्टली पूछा जाता है। एक एक्ट के थ्रू नेशनलाइज किया गया था, पब्लिक ओनरशिप एक्ट 1948 का था। Transfer of public ownership act की अगर हम बात करें, ये जो एक्ट है पूरा, हालांकि इसे reserve bank of India act 1948 के नाम से भी जाना जाता है, इस एक्ट के थ्रू RBI को नेशनलाइज कर दिया गया था। ईयर कौन सा था? 1949। ईयर याद रखिएगा, एग्जामिनेशन के अंदर ईयर पूछा जाता है। तो ये RBI की एक हिस्ट्री थी। अब RBI के फंक्शंस क्या है, RBI करता क्या है? देखिए सबसे पहली बात तो यहां पर लिखा है बैंकर्स ऑफ द गवर्नमेंट, सरकार का भी बैंक है ये। कैसे सरकार का बैंक है आगे हम जानेंगे। हम देखते हैं कि भारत सरकार मार्केट के अंदर मनी को कंट्रोल किसकी सहायता से कर रही है? वो RBI की सहायता से ही कर रही है। भारत सरकार का जो पैसा है वो किसके पास है? वो कहीं ना कहीं RBI के पास ही होता है। तो इसीलिए इसे बैंकर्स ऑफ द गवर्नमेंट भी कहा जाता है। RBI गवर्नमेंट को, भारत सरकार को एडवाइस भी करता है मनी मैटर्स के ऊपर। नोट करेंसी को इशू करता है RBI, इसके बारे में डिटेल से हम जानेंगे। Banks, bankers of the banks, जितने भी बैंक्स हैं उनका बैंकर है। इसके अलावा कोलेटरल ऑफ द क्रेडिट की हम बात करेंगे। Custodian of the foreign reserve, foreign reserve किसके अंडर है हमारे देश का? RBI के अंडर ही रहता है। फॉरेन रिजर्व मतलब एक ऐसा खजाना हम बोल सकते हैं जिसमें फॉरेन करेंसी जमा की जाती है, गोल्ड को जमा किया जाता है, सिक्योरिटीज को जमा की जाती है, एसडीआर को जमा किया जाता है। एसडीआर क्या है आगे बताऊंगा मैं। तो ये RBI के कंट्रोल में रहता है। Central and state governments डेप्ट मैनेजर ही होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट के डेप्ट का भी ये मैनेजर होता है, ध्यान रखता है कर्जा कितना है क्या है, याद रखता है। याद रखिएगा, आपने सुना होगा कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पैसे की जरूरत होती है तो RBI सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पैसा देता है, स्टेट गवर्नमेंट को भी देता है। रेयर कंडीशन होती है पर ये करता है, है ना, फंक्शन है इसके। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, गवर्नमेंट को एडवाइस देता है मनी मैटर्स के ऊपर, भारत सरकार को एडवाइस देता है RBI. अब कुछ फंक्शंस इसके ऐसे हैं जिनको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना जरूरी है, क्योंकि इन फंक्शंस के ऊपर क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर हम बात करें, सबसे पहला इसका जो फंक्शन है वो है मॉनेटरी अथॉरिटी। मॉनेटरी अथॉरिटी हमारे देश की कौन है? RBI है। मॉनेटरी अथॉरिटी में बेसिकली ये कहा जाता है कि मार्केट के अंदर जो मनी आ रही है, देश के अंदर जो मनी का फ्लो हो रहा है मार्केट के अंदर, उसको रेगुलेट करने का काम कौन करता है? RBI करता है। कि कितनी मनी मार्केट में होनी चाहिए, मनी के फ्लो को कम करना है, मनी के फ्लो को ज्यादा करना है। अब सवाल ये उठता है कि मनी के फ्लो को कम और ज्यादा करने की जरूरत क्या है। देखिए, आपको एक चीज समझ में आनी, समझनी होगी, मार्केट के अंदर कितना पैसा है, मार्केट में कितनी मनी है, यही डिसाइड करता है कि देश में इन्फ्लेशन कितना होगा, महंगाई कितनी होगी, देश की ग्रोथ कितनी होगी। ये सारी की सारी चीजें मार्केट के अंदर मनी का प्रेजेंस ही डिसाइड करता है। इसको एग्जांपल के तौर पर हम समझेंगे जब मॉनेटरी पॉलिसी सिस्टम पढ़ेंगे तो डिटेल में हम इस बातों को समझेंगे। अब बेसिकली क्या है, मेंटेनिंग प्राइस स्टेबिलिटी, कि देश के अंदर जो चीजों के प्राइस है वो स्टेबल रहे हैं।
कीपिंग इन्फ्लेशन इन चेक, महंगाई बहुत ज्यादा बढ़े नहीं, ये फंक्शन है किसका? RBI का ही फंक्शन है। इसके अलावा ensuring the adequate flow of credit, market के अंदर पैसा का फ्लो बना रहे, लोन्स लोगों को मिलते रहे, लोगों के पास पैसा आता रहे, ये फंक्शन भी किसका है? ये RBI का ही है। देखिए समझिएगा, आप एक चीज समझिएगा कि देश के अंदर जो प्रोडक्शन हो रहा है या देश के अंदर जो लोगों को जॉब्स मिल रहे हैं, वो कहीं ना कहीं आप अगर डायरेक्टली उसको लिंक करके देखेंगे तो वो मार्केट में क्रेडिट की अवेलेबिलिटी के ऊपर ही डिपेंड करता है। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं बात बताता हूं आपको, मान लीजिए आप कल अपना एक स्टार्टअप खड़ा करना चाहते हैं। अब उस स्टार्टअप को खड़ा करने के लिए आपको एक करोड़ रुपए की जरूरत है। अब एक करोड़ रुपए आपके पास कैश तो रहेंगे नहीं, आपको उसके लिए चाहिए लोन। अब लोन के अगर इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा है कि मान लो आप एक करोड़ रुपए लोन ले लेते हैं पर इंटरेस्ट रेट आपको पंद्रह परसेंट देना पड़ रहा है, तो क्या आप वो लोन लेंगे? आप वो लोन नहीं लेंगे। मतलब आपने लोन नहीं लिया, आप एक नई कंपनी खड़े करने वाले थे, उस कंपनी के थ्रू आप लोगों को जॉब्स भी देते, आप देश के अंदर जो है उस कंपनी के थ्रू जब आप टैक्स भरते तो देश की भी उन्नति होती। इसके अलावा मार्केट के अंदर मनी के फ्लो को भी आप बढ़ाते, प्रोडक्शन को भी बढ़ाते, कंपनी खड़ी करते तो कोई ना कोई चीज प्रोड्यूस करते। अब वो नहीं हो रहा है। पर यहां पर अगर इस पंद्रह परसेंट रेट की जगह आपको सिर्फ पांच परसेंट का इंटरेस्ट रेट लगता तो क्या आप लोन लेते? हाँ बिल्कुल हंसते हंसते लोन ले लेते। मतलब समझ के चलिए, और ये इंटरेस्ट रेट पंद्रह परसेंट होगा या पांच परसेंट होगा, ये डिसाइड कौन कर रहा है? ये RBI डिसाइड कर रहा है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से डिसाइड कर देता है। दैट्स वाई कहा जा रहा है कि RBI जो है ना वो मेजर बैकबोन है, मार्केट में क्रेडिट को कंट्रोल करता है। और ये कौन सा फंक्शन इसका? ये मॉनेटरी फंक्शन, ये मॉनेटरी अथॉरिटी है RBI की। चलिए नेक्स्ट फंक्शन इसका देखते हैं। इसके बाद जो एक मेजर फंक्शन है RBI का वो है इशूअर ऑफ करेंसी। हमारे देश में जितनी भी करेंसी को इशू किया जा रहा है वो RBI करता है, एक्सेप्ट वन रुपीज नोट। ये पॉइंट याद रखिएगा। अगर आप अभी अपनी जेब में से कोई भी करेंसी को निकालेंगे, उसके ऊपर जब आप सिग्नेचर देखते हैं तो आपको RBI के गवर्नर के सिग्नेचर दिखते हैं। पर जब आप एक रुपीस के नोट के ऊपर सिग्नेचर देखेंगे तो आपको फाइनेंस सेक्रेटरी के सिग्नेचर दिखेंगे। ऐसा क्यों? बिकॉज जो वन रुपीस का नोट है उसे प्रिंट करने का जो काम करता है वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस करती है। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार एग्जामिनेशन के अंदर पूछा गया है। और बाकी जितने भी नोट्स होते हैं, जितनी भी करेंसी होती है, उनको प्रिंट करने का काम हमारा RBI कर रहा है। कितने नोट्स को प्रिंट करना है, किस लेवल तक करना है, मार्केट में कितनी मनी पहुंचानी है, सारा काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। और इसी तरीके से अगर पुराने नोट्स को डिस्ट्रॉय भी करना है, जैसे नोटबंदी के समय पर पुराने नोट्स को बुलाया गया था, उनको डिस्ट्रॉय किया गया था, यह काम भी RBI ही करता है। ये पॉइंट याद रखिएगा। Security printing and minting corporation of India limited, ये भारत सरकार की ही एक कह सकते हैं कि प्रिंटिंग प्रेस है और भारत सरकार का एक ऑर्गेनाइजेशन है जो नोट्स को प्रिंट करने का काम करता है। याद रखिएगा, ऑफिशियली बेसिकली RBI ऑफिशियली अगर मैं भारत सरकार की तरफ से बात करूं तो यहां पर दो जगह पर करेंसी प्रिंट करने की प्रेस है। वो कहां कहां पर है? एक नासिक के अंदर है महाराष्ट्र में और दूसरी है देवास के अंदर। इसके अलावा भी दो प्रेस, एक मैसूर के अंदर है, एक सलबोनी के अंदर है जो कि वेस्ट बंगाल के अंदर आता है। तो ये कुछ पॉइंट्स है आपको याद रखना है। इसके अलावा जो कॉइन्स को मिंट किया जाता है उनको मिंट करने की अथॉरिटी सिर्फ और सिर्फ भारत सरकार के पास ही है। अदरवाइज क्या होगा, कोई भी कॉइन्स को मिंट कर लेगा, बट ऐसा नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ भारत सरकार ही कॉइन्स को मिंट कर सकती है, बिकॉज कॉइनेज एक्ट 1906 ने यह अधिकार सिर्फ भारत सरकार को ही देकर रखा है। और हमारे देश में चार जगह पर कॉइन्स मिंट किए जाते हैं, एक मुंबई है, उसके बाद कोलकाता की बात करें, अलीपुरा, हैदराबाद एंड नोएडा यूपी। ये चार जगह ऐसी है जहां पर कॉइन्स को मिंट किया जाता है। तो ये आपके एग्जामिनेशन के अंदर फैक्चुअल पॉइंट्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और ये करता कौन है, ये सिर्फ और सिर्फ RBI ही कर रहा है, RBI के अधिकार में ही आता है। इसके अलावा बैंकर्स बैंक, हमारे देश में जितने भी बैंक्स हैं उनको रेगुलेट करने का काम भी हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही करता है। भारत के अंदर अगर कोई नया बैंक ओपन होना है तो उसे भारत सरकार के साथ साथ RBI की गाइडलाइंस को भी फॉलो करना होगा, बिकॉज बैंकिंग के जितने भी फंक्शंस होते हैं वो RBI एक्ट के अकॉर्डिंग ही होते हैं। याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये। मान लीजिए आज अगर भारत में किसी नए बैंक को ओपन होना है तो उसे RBI की गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ेगा कि भारत सरकार के साथ साथ RBI ने भी जो गाइडलाइंस बना के रखी है कि देश में बैंक किस तरीके से काम करेंगे, वो सारी गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ता है। साथ ही साथ बैंकर्स ऑफ द बैंक भी होता है। जैसे एक पॉइंट यहां पर लिखा है, RBI maintains banking accounts of all scheduled bank. जितने भी शेड्यूल्ड बैंक्स होते हैं उन सबके अकाउंट्स को भी RBI मेंटेन करता है। मतलब ये कुछ इस तरीके का है कि हमारा अकाउंट बैंक में और बैंक से अकाउंट RBI के अंदर। एग्जैक्टली ऐसा नहीं होता है, पर ये लगभग इसी तरीके का होता है, बिकॉज RBI जो है वो बैंकर्स ऑफ द बैंक के तौर पर यहां पर काम कर रहा है। और it is the duty of the RBI to control the credit. Market में कितना पैसा लोन के फॉर्म में दिया जा रहा है, कितनी मनी मार्केट में फ्लो कर रही है, कितना क्रेडिट दिया जा रहा है, कितना लोन बांटा जा रहा है, इसको कंट्रोल करने का काम भी कौन करता है, हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही करता है, RBI ही करता है। इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। Next, the RBI also advise the banks on various matter, for example corporate social responsibilities. इसके अलावा भी RBI क्या करता है, देखिए RBI जब बैंक्स को रेगुलेट कर रहा है तो कई मैटर्स ऐसे होते हैं जिस पर RBI बैंक्स को रेगुलेट नहीं कर सकता है, वो सिर्फ उन्हें एडवाइस कर सकता है। कई मैटर्स ऐसे होते हैं तो उन मैटर्स के ऊपर RBI बैंक्स को एडवाइस भी करता है कि आपको इस तरीके से काम करना चाहिए, ये चीज आपको नहीं करनी चाहिए, और ये भी RBI का एक मेजर फंक्शन है। तो इस पॉइंट को भी आपको याद रखना है। इसके बाद RBI का एक बहुत बड़ा फंक्शन होता है कि he is the custodian of India's foreign reserve. इसको फॉरेक्स रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है। तो ये फॉरेन रिजर्व का मतलब सीधा सीधा है कि जो दूसरी कंट्री की करेंसीज है वो हमारे इस रिजर्व के अंदर सेव होती है। अब सवाल ये उठता है कि दूसरी कंट्री की करेंसी को हम अपने पास रखते क्यों हैं, इसको रिजर्व करने की जरूरत क्यों है? देखिए, आपको समझना पड़ेगा कि अगर आप किसी दूसरी कंट्री से किसी चीज को इंपोर्ट करते हैं तो आप जो पेमेंट कर रहे हैं वो रुपीज में नहीं कर सकते। जनरली उस करेंसी के अंदर किया जाता है जो कि इंटरनेशनली वैलिड है। जैसे डॉलर की बात करते हैं, डॉलर के अंदर सारी कंट्रीज पेमेंट को एक्सेप्ट कर लेती है। अब अगर अभी मैं की कमी, अभी की मैं कंडीशन आपको बताऊं तो पाकिस्तान जो हमारा पड़ोस का ये मुल्क है उसकी हालत इतनी खराब है उनके पास सिर्फ चार दिन का फॉरेक्स रिजर्व बचा है, मतलब सिर्फ इतना पैसा है जो कि वो चार दिन तक किसी दूसरी कंट्री को पे कर सकते हैं अगर वो किसी दूसरी कंट्री से कोई चीज इंपोर्ट करते हैं तो। और पाकिस्तान की इकोनॉमिकल हालत भी बहुत ज्यादा खराब है। तो ये समझ के चलिएगा, किसी भी कंट्री का फॉरेक्स रिजर्व सीधा सीधा ये बताता है कि उस कंट्री की इकोनॉमिकल हालत कैसी है। जैसे 1991 के अंदर जब हमारे देश में काइंड ऑफ इकोनॉमिकल क्राइसिस आ गए थे, हमको एक नई पॉलिसी लागू करनी पड़ी थी, LPG policy, liberalisation, privatisation and globalisation. उस समय पर भी हमने देखा था कि हमारा फॉरेक्स रिजर्व बहुत ज्यादा कम हो गया था। तो ये समझकर चलिएगा कि फॉरेक्स रिजर्व किसी भी कंट्री की इकोनॉमिकल कंडीशन को दर्शाता है। अब नॉर्मली हमको ये समझ में आता है कि हमारे फॉरेक्स रिजर्व के अंदर जनरली दूसरी कंट्री की करेंसीज होती होगी, जैसे पाउंड होता होगा, यूएस डॉलर होता होगा, युआन होता होगा, बट ऐसा नहीं है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हमारे देश के फॉरेक्स रिजर्व में होती है। और इस फॉरेक्स रिजर्व का जो कस्टोडियन है वो कौन है? वो RBI होता है। इस रिजर्व के अंदर गोल्ड भी रखा जाता है, याद रखिएगा गोल्ड भी रखा जाता है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स भी इसके अंदर होते हैं। एसडीआर क्या है? आईएमएफ के थ्रू एक आर्टिफिशियल करेंसी इशू की गई है। 1969 में इसे इशू किया गया था। जब हम आईएमएफ पढ़ेंगे तो मैं और ज्यादा डिटेल में बताऊंगा आपको। हर कंट्री का एक कोटा होता है एसडीआर का। इस कोटे को डिसाइड करने के लिए कई सारे पैरामीटर्स होते हैं। जब हम आईएमएफ पढ़ेंगे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, तब इस पॉइंट को हम डिटेल में पढ़ेंगे, आप चिंता मत कीजिएगा, तब मैं बहुत डिटेल में समझाऊंगा। अब स्ट्रक्चर क्या है RBI का, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्ट्रक्चर क्या है, कितने लोग इसके अंदर होते हैं? तो अगर आप इसमें देखेंगे तो टोटल इसमें 21 मेंबर्स होते हैं, 21 सेंट्रल बोर्ड के अंदर मेंबर्स होते हैं, याद रखिएगा। क्लियर है? अब इसमें एक गवर्नर होते हैं। अभी हमारे गवर्नर कौन है? अभी शक्तिकांत दास जी RBI के गवर्नर हैं। RBI के गवर्नर कौन है अभी? शक्तिकांत दास जी, नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा चार डिप्टी गवर्नर्स होते हैं। यह प्रश्न भी काफी बार पूछा गया है कि RBI में कितने डिप्टी गवर्नर्स होते हैं। तो चार डिप्टी गवर्नर्स होते हैं, गवर्नर सिर्फ एक ही होंगे बट चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। इसके अलावा दो फाइनेंस मिनिस्ट्री के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। यूजुअली ये होता है कि इन दो रिप्रेजेंटेटिव्स के अंदर से, यूजुअली, हमेशा नहीं होगा, यूजुअली ये होता है कि एक हमारे इकोनॉमिक अफेयर सेक्रेटरी होते हैं और दूसरे होते हैं हमारे फाइनेंस सर्विसेज सेक्रेटरी। यूजुअली होता है, पर चेंज भी हो सकते हैं, है ना, याद रखिएगा। इसके अलावा दस गवर्नमेंट नॉमिनेटेड डायरेक्टर्स होते हैं और चार डायरेक्टर्स होते हैं जो कि अलग-अलग लोकल बोर्ड्स को रिप्रेजेंट करते हैं। चार लोकल बोर्ड्स को रिप्रेजेंट ये कर रहे हैं, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई एंड दिल्ली। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, मगअप नहीं करना है, थोड़ा सा इस चीज को ध्यान रखना है। अगर हम बात करें कि RBI के पहले गवर्नर कौन थे, तो सर ऑसबॉर्न स्मिथ पहले गवर्नर थे। और पहले एक भारतीय गवर्नर की जब मैं बात करूं तो यहां पर सी डी देशमुख जी का नाम याद आ रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। क्लियर है? आई होप आपको चीजें समझ में आ रही होगी कि किस तरीके से RBI अपना काम कर रहा है, RBI का फंक्शन क्या है हमने देख लिया। अगला जो लेक्चर होगा उसमें मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स के बारे में जानेंगे, उस टाइम पर आपको चीजें और भी अच्छे से समझ में आ जाएगी। अब हमारी बैंकिंग की तरफ हम बढ़ते हैं। RBI हमने कंप्लीट कर दिया। अब RBI के बाद हमारे देश में दो तरह के बैंक्स होते हैं। एक होते हैं आपके शेड्यूल बैंक्स, शेड्यूल बैंक्स के अंदर आपके कमर्शियल बैंक्स आ जाएंगे। दूसरे आपके होते हैं अनशेड्यूल बैंक्स। मैंने आपको कहा था कि आपको शेड्यूल बैंक्स पढ़ना है, बट सवाल ये उठता है कि शेड्यूल बैंक्स का मतलब क्या होता है और ये अनशेड्यूल बैंक्स होते क्या है। देखिए, इसको बहुत डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है, आपको ये अंदाजा हो जाना चाहिए कि शेड्यूल बैंक्स किस लिए इन्हें शेड्यूल क्यों कहा जाता है, यानी अनशेड्यूल क्यों कहा जाता है। तो देखिए, RBI के ने अपना एक शेड्यूल निकालना था, सेकेंड शेड्यूल। तो जितने भी बैंक्स का नाम RBI के सेकेंड शेड्यूल के अंदर मेंशन है वो सारे के सारे बैंक आपके शेड्यूल बैंक कहलाते हैं। RBI एक्ट 1934 आप सभी को याद होगा, इस एक्ट के थ्रू ही RBI को स्टैब्लिश किया गया था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को स्टैब्लिश किया गया था। 1935 से RBI अपना काम कर रहा है। तो RBI के इस एक्ट के अकॉर्डिंग इसका जो दूसरा शेड्यूल है, उस दूसरे शेड्यूल के लिस्ट में जितने भी बैंक्स के नाम दिए गए हैं वो सारे बैंक्स को शेड्यूल बैंक कहा जाता है। शेड्यूल मतलब आप ये कह सकते हैं कि इन बैंक्स को थोड़ा सा एडवांटेज है। एडवांटेज कैसा है? ये बैंक्स RBI से लोन ले सकते हैं। ये पॉइंट याद रखिएगा, शेड्यूल बैंक्स को RBI से एडवांटेज होता है, नॉन शेड्यूल बैंक्स को RBI से इतना ज्यादा एडवांटेज नहीं होता। एडवांटेज होता है बट इतना ज्यादा नहीं होता है। शेड्यूल बैंक्स, सीधी सी पॉइंट आपको याद रखना है, जो RBI एक्ट के 1934 एक्ट के सेकंड शेड्यूल में मेंशन किए गए हैं उन सारे बैंक्स को शेड्यूल बैंक्स कहा जाता है। ये पॉइंट याद रखिएगा। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी। इसमें कौन कौन से आते हैं? इसमें कमर्शियल बैंक्स आ जाते हैं आपके, आरआरबीज आ जाएंगे, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स आते हैं, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स आ जाते हैं, सारे के सारे शेड्यूल बैंक के अंदर आते हैं। देखिए लिखा है यहां पर पब्लिक सेक्टर बैंक भी इसी के अंदर आएंगे, कमर्शियल बैंक्स भी इसके अंदर आ जाते हैं, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स भी इसी के अंदर आएंगे, foreign sector banks, regional rural banks. अगर आपसे कोई पूछता है कि क्या आरआरबी के अंदर या हम रीजनल रूरल बैंक से जब बात करते हैं तो क्या आरआरबी शेड्यूल बैंक्स की कैटेगरी में आते हैं, आंसर आपका होगा हाँ, क्योंकि देखिए लिखा है यहां पर। ऐसे क्वेश्चन घुमाकर पूछे जाते हैं। अब एक एक बैंक को हम समझते हैं कि इन बैंक्स में क्या दिया गया है, पर इससे पहले नॉन शेड्यूल बैंक्स को भी देख लेते हैं। सीधी सी बात है, वो सारे बैंक्स जो कि सेकंड शेड्यूल RBI एक्ट 1934 के सेकंड शेड्यूल में मेंशन नहीं है, वो सारे बैंक्स कहलाते हैं आपके नॉन शेड्यूल्ड बैंक। सीधी सीधी बात आपको यहां पर करनी है। ओके, क्लियर है? और यहां पर एक पॉइंट और याद रखिएगा कि इनको एडवांटेज नहीं होता है, ये RBI से मनी बोरो नहीं कर सकते हैं। शेड्यूल बैंक्स करते हैं, शेड्यूल बैंक्स RBI से मनी बोरो करते हैं, but non schedule banks RBI से मनी बोरो नहीं कर सकते हैं। ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि नॉन शेड्यूल बैंक्स RBI से मनी बोरो नहीं कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर दो बैंक्स के नाम है, आप देख सकते हैं, बट हमारा जो ज्यादा फोकस है वो शेड्यूल बैंक्स के ऊपर होना चाहिए, बिकॉज जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वो शेड्यूल बैंक्स के बारे में ही पूछे जाएंगे। अब अगेन हम जाते हैं हमारे इस ड्राफ्ट के ऊपर। शेड्यूल बैंक्स में सबसे पहले जिस तरह के बैंक होते हैं उन्हें कहा जाता है कमर्शियल बैंक्स। कमर्शियल बैंक्स क्या होते हैं?
देखिए, आप जितने भी बैंक्स को आज आप देखते हैं, शेड्यूल बैंक्स के अंदर आप जितने भी बैंक्स को आज आप देखते हैं, चाहे हम एसबीआई की बात करें, एसबीआई एक सरकारी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक की बात करें, एक्सिस बैंक की बात करें, इन सारे बैंक्स का मेन मोटिव क्या है? इनका एक ही मोटिव होता है, प्रॉफिट को अर्न करना, प्रॉफिट कमाना। तो कमर्शियल बैंक्स वो सारे बैंक्स होते हैं जिनका मोटिव यहां पर प्रॉफिट अर्निंग होता है, याद रखिएगा। और इन सारे बैंक्स को रेगुलेट किया जाता है RBI, reserve bank of India का बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, जो कि 1949 में आया था। इस एक्ट के द्वारा इन सारे बैंक्स को रेगुलेट किया जाता है। कमर्शियल बैंक वो सारे बैंक है, ध्यान से सुनिएगा, कमर्शियल बैंक वो सारे बैंक्स होते हैं जिनका कहीं ना कहीं मोटिव प्रॉफिट होता है। जैसे कि आप सरकारी बैंक्स की बात कर लीजिए, उनका मोटिव भी क्या है, प्रॉफिट ही होता है। प्राइवेट बैंक्स की हम बात करेंगे, फॉरेन बैंक्स की हम बात करेंगे, तो कहीं ना कहीं जो मोटिव है वो यहां पर क्या होता है, प्रॉफिट ही होता है। और ये सारे के सारे बैंक्स बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 की गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं, उसमें जो चीजें दी गई है इनको फॉलो करनी पड़ती है, और RBI इन एक्ट के थ्रू इन बैंक्स को रेगुलेट करता है। देखिए लिखा है, this banks are involve in the banking business, ये सारे बैंक बैंकिंग बिजनेस के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। जैसे यहां पर डिपॉजिट करना मनी को, लोन देना, लोन देने के अलावा ड्राफ्ट फैसिलिटीज देना, जो सारी बैंकिंग फैसिलिटीज होती है वो सारी बैंकिंग फैसिलिटीज ये बैंक्स प्रोवाइड करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर एसबीआई हो गया है, आईसीआईसीआई हो गया है, एचडीएफसी हो गया है, एचएसबीसी हो गया है। देखिए एसबीआई पब्लिक सेक्टर बैंक हो गया है, आईसीआईसीआई और एचडीएफसी कौन से बैंक हो गए, प्राइवेट सेक्टर बैंक हो गए। एचएसबीसी की मैं बात कर रहा हूं तो एक फॉरेन बैंक है। तो सारे बैंक्स जिनका मेन मोटिव प्रॉफिट अर्निंग होता है कहीं ना कहीं, वो सारे बैंक्स इसके अंदर आते हैं, ये पॉइंट याद रखिएगा। अब कमर्शियल बैंक्स के जब हम टाइप देखते हैं तो इसमें सबसे पहला टाइप आता है आपका पब्लिक सेक्टर बैंक। नाम से क्लियर हो रहा है, पब्लिक सेक्टर बैंक मतलब ये सारे बैंक्स भारत सरकार के आधिपत्य में होते हैं, भारत सरकार इन बैंक्स को ओन करती है, मतलब भारत सरकार की हिस्सेदारी इन बैंक्स में 51% से ज्यादा होती है, या कह सकते हैं कि 50% से ज्यादा होती है। इसीलिए इन बैंक्स को कहा जाता है सरकारी बैंक। आज के दौर में अगर मैं बात करूं 2023 में, आज हमारे देश में 12 पब्लिक सेक्टर बैंक है। नोट कर लीजिए, ये पूछा जा सकता है, सीधी सी बात है, नाम से क्लियर हो रहा है, पब्लिक सेक्टर बैंक्स, इन्हें गवर्नमेंट बैंक्स के नाम से भी जाना जाता है। These are the banks which government of India owns. Okay, ये वो सारे बैंक्स होते हैं जिनको भारत सरकार ओन करती है, जो मेजॉरिटी ऑफ शेयर होता है, मतलब 50% से ज्यादा जो हिस्सेदारी है इसमें भारत सरकार की होती है। आप देखिए एसबीआई की हम बात कर रहे हैं, सेंट्रल बैंक की हम बात करते हैं, इंडियन बैंक की हम बात कर रहे हैं, तो ये सारे बैंक कौन से? ये सरकारी बैंक है। क्यों सरकारी बैंक है? बिकॉज भारत सरकार की जो हिस्सेदारी है इन बैंक्स में 50% से ज्यादा होती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर लिखा गया है, एसबीआई है, बैंक ऑफ इंडिया है, केनरा बैंक है, सारे के सारे आपके पब्लिक सेक्टर बैंक्स है।
इन सारे पब्लिक सेक्टर बैंक्स के जो शेयर्स होते हैं, याद रखिएगा, वो भी स्टॉक एक्सचेंज के अंदर लिस्टेड होते हैं। मतलब नॉर्मल व्यक्ति भी इनके शेयर्स को परचेस कर सकता है, पर 50% से ज्यादा जो हिस्सेदारी होती है वो भारत सरकार की होती है। दैट्स वाई इन्हें सरकारी बैंक के नाम से जाना जाता है। और आज की तारीख में हम बात करें तो 12 पब्लिक सेक्टर बैंक्स हमारे देश में हैं, नोट कर लीजिएगा। वैसे ही अब इसके अलावा भी कई सारे बैंक्स होते हैं, जैसे आईसीआईसीआई बैंक है, एक्सिस बैंक है, एचडीएफसी बैंक है। ये बैंक कौन से? ये प्राइवेट सेक्टर बैंक है, मतलब भारत सरकार इनको ओन नहीं करती है। ये बैंक किसी प्राइवेट पर्सन के हैं, कोई प्राइवेट पर्सन इन्हें ओन करता है, कोई प्राइवेट फर्म इन्हें ओन करती है। तो इन सारे बैंक्स को कहा जाता है प्राइवेट सेक्टर बैंक, याद रखिएगा। बट ये भी कमर्शियल बैंक्स के अंदर आते हैं, हाँ ये आते हैं। क्या ये RBI की गाइडलाइंस को फॉलो कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं। जितने भी बैंक्स है वो सारे के सारे बैंक्स RBI की गाइडलाइंस को फॉलो करते ही हैं, ये नोट कर लीजिएगा। इसमें क्या है, सिंपल सी बात है, the majority of share in the private sector banks are keep by the private individual. सीधी सी बात है, ऐसे बैंक जिसमें 50% से ज्यादा की हिस्सेदारी किसी प्राइवेट इंडिविजुअल की है, सरकार की नहीं है, वो सारे बैंक्स कहलाते हैं प्राइवेट सेक्टर बैंक। और ये जानकर चलिएगा कि हमारे देश में, हमारी देश की इकोनॉमी की बैकबोन प्राइवेट सेक्टर बैंक्स भी हैं, ये समझकर चलिएगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ सरकारी बैंक्स की वजह से ही देश चल रहा है, नहीं, ऐसा नहीं है। प्राइवेट सेक्टर बैंक्स भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे देश के अंदर हैं और ये भी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 को फॉलो करते हैं, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। बट इन बैंक्स को बैंक से ज्यादा एज अ कंपनी ट्रीट किया जाता है, इन्हें बैंकिंग कंपनी के तौर पर ट्रीट किया जाता है, याद रखिएगा ना, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इन्हें बैंकिंग कंपनी के तौर पर भी ट्रीट किया जाता है और कंपनीज विथ लिमिटेड एबिलिटी के तौर पर ये भारत सरकार के साथ रजिस्टर्ड होते हैं, क्योंकि प्राइवेट है ना, तो प्राइवेट है तो इन्हें एज अ कंपनी के तौर पर जो है, अ, टैग किया जाता है, कंपनी के तौर पर इन्हें जाना जाता है। साथ ही साथ ये कंपनी एक्ट को भी फॉलो करते हैं। तो बहुत सारी चीजें इसके अंदर होती है। अब हमारे देश में अभी की बात करें तो बावा बाईस जो है वो प्राइवेट सेक्टर बैंक है। एग्जाम्पल में आईसीआईसीआई बैंक हो गया है, एक्सिस बैंक हो गया है, एचडीएफसी बैंक हो गया है, ये सारे के सारे बैंक आपके प्राइवेट सेक्टर बैंक्स होते हैं। इसके अलावा आप देखिएगा कि इसके अलावा भी कुछ बैंक्स होते हैं, जैसे एचएसबीसी बैंक की हम बात कर रहे हैं, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की बात कर रहे हैं। ये जो बैंक्स है ये भारत के बैंक नहीं है, ये वो बैंक्स होते हैं जिनका जो हेड ऑफिस है या जो मेन ब्रांच है वो किसी दूसरी कंट्री के अंदर होती है। हमारे देश में इनकी ब्रांचेस होती है और ये हमारे देश में आकर बैंकिंग फंक्शन करते हैं। इनको भी रेगुलेट कौन कर रहा है? इनको रेगुलेट भी RBI ही कर रहा है। ये भी RBI के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही काम करते हैं। तो ये जो सारे बैंक्स होते हैं इन्हें कहा जाता है आपके फॉरेन बैंक्स। याद रखिएगा, these banks are registered and have their headquarter in another country. किसी दूसरी कंट्री में इनका हेडक्वार्टर होता है, बट भारत के अंदर ये ऑपरेट कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं, प्रॉफिट कमा रहे हैं, टैक्स तो देंगे हमारे देश में, पर इनका जो हेडक्वार्टर होता है वो किसी दूसरी कंट्री के अंदर होता है। तो इन सारे बैंक्स को कहा जाता है फॉरेन बैंक्स।
और वो सारे बैंक जो हमारे ही देश के हैं, हमारे देश के ही ऑनरशिप हमारे देश के अंदर ही है उसकी, उन सारे बैंक्स को कहा जाता है डोमेस्टिक बैंक। तो ये एक क्लासिफिकेशन था कमर्शियल बैंक का। आई होप आपको चीजें क्लियर हो रही होगी क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। इसके बाद आपने कुछ इस तरह के बैंक्स के नाम भी सुने होंगे जिन्हें कहा जाता है रीजनल रूरल बैंक्स, जिन्हें ग्रामीण बैंक के नाम से जाना जाता है। अब सवाल ये उठता है कि ग्रामीण बैंक्स को ओपन करने की जरूरत पड़ी क्यों? पहले आप एग्जांपल देख लीजिए, जैसे यहां पर लिखा है पंजाब ग्रामीण बैंक, इसके अलावा आप यहां पर देख रहे हैं कि नर्मदा झाबुआ ग्रामीण बैंक है, अरुणाचल प्रदेश रूरल बैंक है। तो ग्रामीण बैंक की जरूरत देश में पड़ी क्यों? आप अपने आप से एक सवाल कीजिए कि बैंकिंग के लिए बैंक्स का मेजर फंक्शन होता क्या है? किसी भी बैंक का मेजर फंक्शन ये होता है कि लोगों से मनी डिपॉजिट करे और लोन को डिस्ट्रीब्यूट करे। अगर मुझे कभी पैसे की जरूरत पड़ गई तो जरूर मैं कहां पर जाऊंगा? मैं जाऊंगा बैंक के पास। बैंक मुझे लोन दे देगा। लोन जब बैंक मुझे देगा तो वो चेक करेगा कि मैं, मेरी अर्निंग कितनी है, मेरा प्रीवियस लोन कितना है, क्या मैं इस लोन को चुका पाया हूं। अब मान लीजिए कि हमारे देश में हमारी ज्यादा पॉपुलेशन गांव में रहती है और किसान को लोन की जरूरत सबसे ज्यादा पड़ती है जब वो खेती करता है। खेती के लिए उसे बीज परचेस करना है, बीज के अलावा मान लीजिए ट्रैक्टर परचेस करना है। अब ऐसी कंडीशन में क्या कोई भी प्राइवेट बैंक, मैं नाम नहीं लूंगा किसी प्राइवेट बैंक का, पर ऐसी कंडीशन में क्या कोई भी प्राइवेट बैंक किसान को लोन देगा? क्योंकि किसान हर महीने ईएमआई तो पे कर नहीं पाएगा, जब फसल कटेगी तभी वो पे कर पाएगा। अब ये जो समस्या है, ये समस्या बहुत बड़ी बन गई थी हमारे देश में। हमारे देश में बैंकिंग सेक्टर को बढ़ाया इसीलिए गया था ताकि सारे लोग उस फाइनेंशियल इंक्लूजन का जो हमारा गोल था कि भारत के सारे लोग एक, अ, फाइनेंशियल सर्विसेज से जुड़ जाएं, बैंकिंग से जुड़ जाएं, उस गोल को हम कंप्लीट नहीं कर पा रहे थे। क्यों नहीं कर पा रहे थे? बिकॉज जो विलेज की पॉपुलेशन है, जो हमारी रूरल पॉपुलेशन है, वो इसका उपयोग कर ही नहीं पा रही है। तो ऐसी कंडीशन में भारत सरकार को ये लगा कि कुछ बैंक्स ऐसे बनाना बहुत जरूरी है जो मेजर फोकस करे हमारे देश की रूरल पॉपुलेशन के ऊपर, और इसीलिए हमारे देश में आरआरबीज का गठन किया गया। आरआरबीज मतलब रीजनल रूरल बैंक। पहला जो आरआरबी था उसका नाम था प्रथमा बैंक, याद रखिएगा प्रथमा बैंक पहला आरआरबी था जो कि उत्तर प्रदेश में ओपन किया गया था। अब किस डेट को ओपन किया गया है, क्या है इसके बारे में, ये काम करते कैसे हैं? देखिए सिंपल सी बात है, अगर आप किसी विलेज से बिलोंग करते हैं तो आपने आरआरबीज के बारे में जरूर सुना होगा। ग्रामीण बैंक इन्हें कहा जाता है, नाम से क्लियर हो रहा है। ये जो प्राइमरी फोकस करते हैं वो किस चीज पर करते हैं? प्राइमरी फोकस होता है गांव के लोगों को, या कह सकते हैं कि हमारी जो विलेज पॉपुलेशन है उनको बेनिफिट देना, उनको फाइनेंशियल इंक्लूजन के साथ जोड़ना, अकाउंट्स को ओपन करवाना, जरूरत पड़ने पर उन्हें छोटे मोटे लोन देना। क्योंकि कोई भी पब्लिक सेक्टर बैंक की मैं बात नहीं करूंगा, बट कोई भी प्राइवेट सेक्टर बैंक एग्रीकल्चर के लिए इतनी आसानी से लोन नहीं देता है। तो ऐसी कंडीशन में ग्रामीण कहां जा रहे थे? ग्रामीण जा रहे थे प्राइवेट लेंडर्स के पास। प्राइवेट लेंडर्स अगेन वही चीज करते हैं कि बहुत ज्यादा इंटरेस्ट रेट लगा देते हैं। वो इंटरेस्ट रेट इतना ज्यादा होता है कि कुछ सालों के बाद प्रिंसिपल से ज्यादा इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो ये परेशानी ना हो, इसीलिए आरआरबीज को यहां पर ओपन किया गया। Regional rural banks were established in accordance with the provision, the, uh, provision and ordinance promulgated by the September 26, 1975 and the RRB Act 1976। RRB Act 1976 के थ्रू, याद करिएगा, याद रखिएगा, इस एक्ट के थ्रू इन्हें एस्टेब्लिश किया गया था। किसको? रीजनल रूरल बैंक्स को। 2 अक्टूबर की बात है, 2 अक्टूबर ये वो दिन था जब प्रथमा बैंक की स्थापना की गई थी। अब ये बात तो क्लियर हो गई कि आरआरबी को सेटअप किया गया था ताकि रूरल एरियाज की जितनी भी क्रेडिट की समस्या उसे दूर किया जा सके। पर सवाल ये उठता है कि आरआरबीज में ओनरशिप किसकी होती है, आरआरबीज को ओन कौन करता है? बिकॉज हर राज्य का अलग-अलग आरआरबी है। जैसे अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो नर्मदा झाबुआ ग्रामीण बैंक ये मध्य प्रदेश का है, पंजाब ग्रामीण बैंक ये पंजाब का है। तो यहां पर जो ओनरशिप होती है वो भी अलग-अलग डिवाइड की जाती है। ये कई बार एग्जामिनेशन के अंदर पूछा गया है, तो याद रखिएगा अगर किसी आरआरबी की 100% ओनरशिप है या 100% उसके शेयर्स हैं, ये मान के चलते हैं, तो 50% ओनरशिप होती है केंद्र सरकार के पास, केंद्र सरकार मतलब हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। 15% ओनरशिप होती है उस राज्य सरकार के पास जिस राज्य में वो आरआरबी है। जैसे नर्मदा झाबुआ ग्रामीण बैंक मध्य प्रदेश का है तो मध्य प्रदेश सरकार के पास उसकी 15% ओनरशिप होती है और 35% ओनरशिप होती है स्पॉन्सर्ड बैंक के पास। अभी स्पॉन्सर्ड बैंक क्या होता है? देखिए, हर आरआरबी को कोई ना कोई बैंक स्पॉन्सर करता है। उस आरआरबी को चलाने के लिए, डे टू डे फंक्शन के लिए, उस आरआरबी को मेंटेन करने के लिए बहुत सारे पैसे की जरूरत पड़ती है। तो ये बैंक्स स्पॉन्सर करते हैं ताकि वो आरआरबी स्मूथ रूप से काम करता रहे। तो इन बैंक्स की जो होल्डिंग होती है इसमें वो 35% होती है। ये होल्डिंग कई बार पूछी गई है, तो याद रखिएगा होल्डिंग कितनी होती है, 50% सेंट्रल की, 15% जो है वो स्टेट की और 35% होती है स्पॉन्सर बैंक की। ये जो आरआरबीज होते हैं याद रखिएगा, हालांकि इनको रेगुलेट तो RBI ही करता है, बट एक अलग से एक बोर्ड बना, एक बॉडी बनाई गई है, एक बोर्ड बनाया गया है जिसे नाबार्ड के नाम से जाना जाता है। नाबार्ड आरआरबीज को सुपरवाइज करता है। नाबार्ड को एस्टेब्लिश इसलिए किया गया ताकि रूरल क्रेडिट की जो समस्या है उस समस्या का समाधान किया जा सके। सवाल ये आ रहा होगा आपके माइंड में कि सर नाबार्ड होता क्या है। नाबार्ड आपने कभी ना कभी सुना होगा, इसको डिटेल में पढ़ते हैं। नाबार्ड का फुल फॉर्म पूछा जाता है National Bank for Agriculture and Rural Development. National bank है हमारे देश का, ये एपेक्स बैंक है। देखिए यहां पर लिखा है, ये एपेक्स बैंकिंग इंस्टीट्यूशन है जो कि financial and agriculture rural development के लिए बनाया गया है। RBI अगर रेगुलेट कर रहा है आरआरबीज को, तो आरआरबीज को जो सुपरवाइज करने का काम है वो कौन करता है? वो नाबार्ड करता है। वो देखता है कि कहीं इन बैंक्स में क्रेडिट फैसिलिटी के नाम पर कुछ गलत तो नहीं हो रहा है, कहीं रूरल एरियाज के अंदर क्रेडिट फैसिलिटीज को सही तरीके से फुलफिल किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। ये काम पूरा का पूरा नाबार्ड करता है। तो नाबार्ड आप इस तरीके से ले सकते हैं कि रूरल बैंक्स के लिए RBI का काम कर रहा है। एग्जैक्टली होता नहीं है, पर आप ये समझ सकते हैं। तो नाबार्ड एक बहुत बड़ी संस्था है। अब ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी मतलब पार्लियामेंट के एक्ट के थ्रू इसे बनाया गया है। और 1982 के अंदर अगर मैं बात करूं तो 1982 के अंदर इसे एस्टेब्लिश किया गया है। एक एक्ट था National Banking for Agriculture and Rural Development Act 1981 के अंदर ये एक्ट आया था और इस एक्ट के आने के बाद इस एक्ट को पास किया गया और 1982 के अंदर नाबार्ड को एस्टेब्लिश किया गया। नोट कर लीजिए, एक्ट पूछा जाता है, ईयर पूछा जाता है, तो आपको दोनों चीजें याद होनी चाहिए। साथ ही साथ एक कमेटी थी, कमेटी का नाम काफी लंबा है बट कई बार इसे शिवरमन कमेटी के नाम से जाना जाता है। हालांकि कमेटी का नाम एग्जैक्टली ये नहीं है, कमेटी कौन सी है, कमेटी का नाम याद रखिएगा, committee to review the arrangements for institutional credit for agriculture and rural development. 1979 के अंदर एक कमेटी बनाई गई थी जिसके चेयरमैन थे वो थे श्री बी शिवरमन, और इसीलिए इस कमेटी की रिकमेंडेशन के आधार पर ही नाबार्ड को एस्टेब्लिश किया गया। तो कई बार मैंने आपको बताया है कि कमेटी की जगह उनके जो चेयरमैन है उस ना चेयरमैन के नाम से ही कमेटी को जाना जाता है। तो इस कमेटी के जो चेयरमैन थे वो थे शिवरमन जी, और इसीलिए यह कहा जाता है कि शिवरमन कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर नाबार्ड की स्थापना की गई थी। याद रखिएगा, कमेटी पूछी जाती है, हो सकता है कि इस बार भी एग्जामिनेशन में आपसे कमेटी पूछ ले। तो नाबार्ड आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद भी आपने कई और बैंक्स देखे होंगे, जैसे ये एक बैंक है जिसका नाम है A U small finance bank. इन्हें फाइनेंस बैंक के नाम से जाना जाता है। अब ये फाइनेंस बैंक होते क्या हैं, चलिए मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए कोई एक ऐसा पर्सन है जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर काम करता है, मतलब उसकी सैलरी नहीं आ रही है, छोटा मोटा वो बिजनेस कर रहा है, मान लीजिए उसकी छोटी सी साइकिल की दुकान है, छोटा सा किराना स्टोर है। अब अगर इस बेसिस के ऊपर वो किसी प्राइवेट बैंक के अंदर लोन लेने के लिए जाता है तो क्या कोई प्राइवेट बैंक उसको लोन देगा? नहीं देगा, ऑब्वियसली नहीं देगा, बिकॉज बैंक किस चीज को देखते हैं कि क्या जो व्यक्ति लोन ले रहा है क्या वो लोन को रीपे करवाएगा। तो ऐसे लोगों की समस्याओं को दूर करने के लिए भारत सरकार ने एक बैंक्स की नई श्रृंखला खोली और इन बैंक्स को नाम दिया गया स्मॉल फाइनेंस बैंक। नाम से क्लियर हो रहा होगा, स्मॉल फाइनेंस बैंक। ये छोटे-छोटे अमाउंट को फाइनेंस करते हैं ताकि लोगों की छोटी-छोटी जरूरतों को पूरी कर सकें। और बेसिकली किन लोगों की बात कर रहे हैं? ऐसे लोग जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर काम करते हैं, ऐसे लोग जिनकी इनकम फिक्स नहीं है, जो बड़ा अमाउंट लोन का रीपे नहीं कर सकते, बहुत ज्यादा ईएमआईज नहीं दे सकते, बहुत ज्यादा इंटरेस्ट भी पे नहीं कर सकते। तो ऐसे लोगों के लिए इन बैंक्स को स्टैब्लिश किया गया। इनको थोड़ा सा हम डिटेल में जान लेते हैं। Small finance banks is a public limited company under the Companies Act of 2013। याद रखिएगा, कंपनीज एक्ट 2013 के तहत इन्हें स्टैब्लिश किया गया था। ये RBI की गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं या नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं। मैंने आपको बताया है जितने भी बैंक्स होंगे उनको RBI के गाइडलाइंस को फॉलो करना ही पड़ेगा। इसीलिए स्मॉल फाइनेंस बैंक भी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 को फॉलो करते हैं। जी हां, ये फॉलो करते हैं। इनको जो लाइसेंस दिया गया है बैंकिंग फंक्शन करने के लिए वो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 का एक सेक्शन 22 है। सेक्शन याद रखना, बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है, कभी पढ़िएगा टाइम मिला तो। इस सेक्शन के अंडर इन्हें लाइसेंस दिया गया है। ये क्या करते हैं? सारी की सारी बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। आप इनके, इन बैंक्स में आप अपने पैसे को डिपॉजिट कर सकते हैं, यहां से आप लोन ले सकते हैं। बट इनके कुछ एरियाज लिमिटेड होते हैं, ये सारे के सारे बैंकिंग फंक्शंस नहीं करते हैं, बहुत बड़ा लोन ये नहीं देते हैं, स्मॉल फाइनेंस बैंक है, लिमिटेड इनके फंक्शंस होते हैं, बट हाँ इतने फंक्शंस होते हैं कि किसी भी व्यक्ति को उसकी क्रेडिट की समस्या को ये दूर कर सकें। अब इनके एग्जाम्पल आपने देखे होंगे, जैसे एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है, इसके अलावा इक्वेटस स्मॉल फाइनेंस बैंक है, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक है। बेसिकली इन बैंक्स को ओपन किया गया है ताकि ऐसे लोग जिनकी सैलरी बहुत ज्यादा है नहीं, जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर वर्क करते हैं, जो स्मॉल बिजनेसमैन हैं हमारे, उनको फाइनेंस क्रेडिट फैसिलिटी मिलती रहे, वो क्रेडिट फैसिलिटी से वंचित नहीं रहे। बिकॉज जो बड़े बैंक है वो बेसिकली पहले ये देखेंगे कि आप लोन को रीपे कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। दैट्स वाई इन बैंक्स को ओपन किया गया था। तो ये याद रखिएगा, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इन बैंक्स के अलावा भी हमारे देश में बैंक्स की एक नई श्रृंखला चली है जिन्हें पेमेंट बैंक्स के नाम से जाना जाता है। आपने इन बैंक्स का नाम सुना होगा, जैसे एयरटेल पेमेंट बैंक की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, पेटीएम पेमेंट्स बैंक की यहाँ पर बात कर रहे हैं। इनकी कोई फिजिकल ब्रांच नहीं होती है और अगर आप देखेंगे तो किसी भी शॉप के थ्रू आप अपने पैसे को डिपॉजिट भी कर सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। अब ये पेमेंट बैंक्स होता क्या है, देखिए धीरे धीरे जैसे बैंकिंग का एवोल्यूशन होता जा रहा था तो एक बहुत बड़ी समस्या हमने देखी। समस्या ये थी कि कुछ एरियाज ऐसे होते थे जहां पर बैंक की ब्रांचेस को सेटअप करना बहुत मुश्किल है। मान लीजिए कोई बहुत बड़ा हिली एरिया है, वहां पर बैंक की ब्रांच को सेटअप करना बहुत मुश्किल हो जाता है। कुछ ऐसे दुर्गम इलाके हमारे देश के जहां पर किसी भी बैंक की ब्रांच को सेटअप नहीं किया जा सकता। तो ऐसी कंडीशन में उस एरिया के लोगों को बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए एक नए तरह के बैंक्स को ओपन किया गया। इनका नाम था पेमेंट बैंक्स। हालांकि इनकी कुछ लिमिटेशंस है, लिमिटेशंस क्या है हम बात करेंगे, पर उससे पहले आप ये पॉइंट जान लीजिएगा कि एक कमेटी थी, कमेटी का नाम था नचिकेत मोर कमेटी। नचिकेत मोर कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर 2015 में, याद रखिएगा 2015 में नचिकेत मोर कमेटी के रिकमेंडेशन के ऊपर पेमेंट बैंक्स को ओपन किया गया था। ये बैंक्स क्या काम कर सकते हैं, क्या ये डिपॉजिट ले सकते हैं? हाँ ले सकते हैं। क्या क्रेडिट दे सकते हैं, लोन दे सकते हैं? तो याद रखिएगा कि ये लोन प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। याद रखिएगा लोन प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। और आप इन बैंक्स के अंदर मैक्सिमम एक लाख रुपए तक डिपॉजिट कर सकते हैं, बहुत ज्यादा पैसा आप डिपॉजिट नहीं कर सकते। मैक्सिमम पूछा जाता है, मैक्सिमम एक लाख रुपए तक आप डिपॉजिट इसमें कर सकते हैं। याद रखिएगा अलग-अलग कंपनीज ने इन्हें ओपन किया, इसलिए कंपनी एक्ट 2013 के तहत ये काम करते हैं। साथ ही साथ बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, याद रखिएगा बैंक्स को रेगुलेट करने का RBI का सबसे बड़ा एक्ट है ये बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। इसकी गाइडलाइंस को भी ये फॉलो करते हैं। ऑब्वियसली वही सेक्शन है आपका सेक्शन 22, ये पॉइंट याद रखिएगा। अब बेसिकली क्या है, ये इन बैंक्स को इसलिए ओपन किया गया ताकि रिमोट एरियाज के अंदर लोग फाइनेंशियल इंक्लूजन से जुड़ते जाए, बैंकिंग फैसिलिटीज उन एरियाज के अंदर भी पहुंच जाए जो बहुत दुर्गम एरियाज है, जहां पर बैंकिंग फैसिलिटीज को पहुंचाना नॉर्मल कंडीशन के अंदर बहुत कठिन होता है। दैट्स वाई इन बैंक्स को ओपन किया गया। इनकी ब्रांचेस नहीं होती। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको एक एड बताता हूं। उस एड में यह था कि एक छोटी बच्ची जो बहुत बड़े हिली एरिया के ऊपर रहती है, उसे अपनी फीस भरनी होती है। वो एक शॉप के ऊपर जाती है, एक शॉपकीपर कहता है कि आपको अपनी फीस भरनी है तो अपनी सिस्टर से कहिए, वो पैसा ट्रांसफर कर देगी और वो कैश में आपको दे दूंगा। उसकी सिस्टर जो कि दिल्ली के अंदर रहती है वो उस बैंक के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करती है और वो शॉपकीपर उस पैसे को उस बेटी को या उस बच्ची को दे देता है। अब देखिए कितना सिंपल हुआ कि बैंक जाने की जरूरत नहीं पड़ी, कोई भी दुकान, कोई भी दुकानदार, कोई भी शॉप का ऑनर, उसके पास वो पैसा आया और उसने उस पैसे को, जो कि जिसे पैसा चाहिए था, जिसके पास पैसा पहुंचाना था, उसने उस पैसे को उसके पास पहुंचा दिया। इसी तरीके से डिपॉजिट भी किया जा सकता है। तो ये जो चीज है ना, ये जो नई तरह की बैंकिंग सर्विसेज आ रही है, ये इसलिए लेकर आई जाती है ताकि समाज का हर वर्ग बैंकिंग से जुड़ता जाए। और यही पेमेंट बैंक्स का कॉन्सेप्ट है। एग्जाम्पल की बात करें तो एयरटेल पेमेंट बैंक है, इंडियन पोस्टल पेमेंट्स बैंक है, फिनो पेमेंट्स बैंक है, पेटीएम पेमेंट बैंक है। तो हालांकि इन बैंक्स का प्रॉफिट कोई बहुत ज्यादा अभी है नहीं, पर यह माना जा रहा है कि आने वाले 10 साल के बाद इनका फ्यूचर बहुत अच्छा रहने वाला है। चलिए आगे दूसरे बैंक्स की हम बात करते हैं। ये सारी चीजें हमने देख ली। यहाँ पर हमने क्या क्या देख लिया, पब्लिक सेक्टर बैंक्स हमारे हो गए, प्राइवेट सेक्टर हो गए, फॉरेन सेक्टर हो गए, इसके अलावा हमने रीजनल रूरल बैंक्स भी देख लिए। अब हम बात करते हैं कोऑपरेटिव बैंक्स की, क्योंकि कमर्शियल बैंक्स हमने सारे देख लिए। कोऑपरेटिव बैंक्स, ये बैंक्स की ऐसी श्रृंखला होती है जो कि बेसिकली काम करती है नो प्रॉफिट नो लॉस पे। कमर्शियल बैंक इसलिए काम कर रहे थे, कमर्शियल बैंक काम कर रहे थे बिकॉज उनको प्रॉफिट अर्निंग करना थी। बट कोऑपरेटिव बैंक्स मेजरली काम करते हैं नो प्रॉफिट नो लॉस के ऊपर। देखिए यहां पर आपको समझना होगा कोऑपरेटिव बैंक की शुरुआत कैसे हुई। किसी एरिया के बहुत सारे लोगों ने मिलकर कुछ पैसे इकट्ठे करे और बैंकिंग सर्विसेज को कह सकते हैं कि बैंकिंग फंक्शंस को धीरे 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 करने लग गए। तो यही चीज मैं आपको कहना चाह रहा हूं कि जो कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं ये नो प्रॉफिट नो लॉस के ऊपर काम करते हैं। दैट्स वाई कोऑपरेटिव बैंक्स में लोन भी बहुत ज्यादा दिया नहीं जाता है। जैसे अगर आप यहां पर पढ़ेंगे, A cooperative bank is a financial entity that is owned and operated by its member. इस बैंक के मेंबर्स ही इसके ओनर होते हैं, क्योंकि इसका ओनर कोई अलग एक अकेला व्यक्ति नहीं होता है। आपने देखा होगा कोऑपरेटिव बैंक्स के चुनाव भी किए जाते हैं, चुनाव भी लोग लड़ते हैं। तो कोऑपरेटिव बैंक्स मेजरली जो है, इसमें बहुत डीपली आपको नहीं पढ़ना है, बिकॉज आपके एग्जामिनेशन के हिसाब से जो चीज इंपॉर्टेंट है वही मैं आपको बता रहा हूं कि cooperative banks basically no profit no loss के आधार पर काम करते हैं। ये मेजरली दो तरह के होते हैं, एक होते हैं अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स, दूसरे होते हैं आपके रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स। इसके अलावा भी हमारे देश में कुछ और बैंक्स होते हैं जिन्हें डेवलपमेंट बैंक्स के नाम से जाना जाता है। डेवलपमेंट बैंक्स, ये बैंक्स की एक बहुत ही अलग श्रृंखला है। थोड़ा सा इसको पढ़ेंगे कि development banks are specialised financial institutions that are formed to promote economic development in the country. In banks को इसलिए बनाया जाता है ताकि देश के अंदर ये इकोनॉमिकल डेवलपमेंट को प्रमोट करें। बेसिकली इन बैंक्स का काम ये होता है कि ये मीडियम टर्म लोन प्रोवाइड करते हैं, मीडियम टर्म लोन ये प्रोवाइड करते हैं और लॉन्ग टर्म लोन्स को प्रोवाइड करते हैं। ये बैंक इस तरीके के नहीं होते कि आप वहां जाकर अपना पैसा जमा कर सकते हैं। इनको एस्टेब्लिश ही इसलिए किया जा रहा है कि किसी पर्टिकुलर सेक्टर के लिए लोन प्रोवाइड कर सके। मीडियम टर्म लोन प्रोवाइड करेंगे, लॉन्ग टर्म लोन को प्रोवाइड करते हैं, बट इसमें आप पैसे को डिपॉजिट नहीं कर सकते। बैंक इस तरीके के नहीं होते कि आप अपना पैसा यहां पर डिपॉजिट कर रहे हैं, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। ओके, इसके अलावा जो फर्स्ट डेवलपमेंट बैंक था वो था Industrial Finance Corporation of India IFCI, जो कि 1948 में फाउंड किया गया था। आज कई तरह के डेवलपमेंट बैंक्स हैं। डेवलपमेंट बैंक्स को लेकर बहुत ज्यादा डीपली क्वेश्चन आपसे पूछे नहीं जाएंगे। ये पूछा जा सकता है कि पहला डेवलपमेंट बैंक कौन था, डेवलपमेंट बैंक्स को क्यों एस्टेब्लिश किया गया था, इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है ऐसे बैंक जो कि किसी स्पेशल सेक्टर के लिए बनाए गए हैं। जैसे आपने सुना होगा एग्जिम बैंक के बारे में, Export Import Bank of India, या आपने सिडबी के बारे में सुना होगा, Small Industrial Development Bank of India. आप देखिए ये जो दोनों बैंक है ये स्पेसिफिक सेक्टर के लिए, जैसे एग्जिम बैंक की अगर मैं बात करूं तो ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट सेक्टर के लिए, सिडबी की अगर मैं बात करूं तो ये स्मॉल इंडस्ट्रीज के लिए बैंक बनाया गया। तो ऐसे बैंक्स जो कि स्पेसिफिक किसी सेक्टर की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बनाए जाते हैं उन बैंक्स को कहा जाता है स्पेशलाइज्ड बैंक। याद रखिएगा ये स्पेसिफिक सेक्टर की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। जैसे एग्जांपल की बात करें हम एक्सिम बैंक, सिडबी की बात कर रहे हैं, नाबार्ड की बात कर रहे हैं। नाबार्ड किन की आवश्यकताओं को पूरी कर रहा है? अभी हमने देखा कि नाबार्ड एग्रीकल्चर की आवश्यकताओं को पूरी करता है, रूरल क्रेडिट को जो है वो स्मूथली फंक्शन रूरल क्रेडिट का चलता रहे ये चीज इंश्योर करता है। तो ये इस तरीके के जो बैंक्स होते हैं ये स्पेशलाइज्ड बैंक्स होते हैं। सो ये कुछ बैंक्स थे जिनके बारे में आज हमने जाना इन बैंकिंग बॉडीज के बारे में, और नेक्स्ट लेक्चर में हम मॉनेटरी पॉलिसीज के बारे में जानेंगे। मॉनेटरी पॉलिसीज के साथ साथ इन्फ्लेशन के बारे में भी पढ़ेंगे, और एक इंपॉर्टेंट टाइप का बैंक है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, उनके बारे में भी हम जानेंगे। देखिए काफी इंपॉर्टेंट चीजें आज हमने पढ़ी है। बैंकिंग को लेकर आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, और अगर इस बार एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन आया तो आप आसानी से उसका आंसर दे सकते हैं। चलिए मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।